अपनी राय बता देना, ठीक है। हालांकि उससे फर्क कोई पड़ेगा नहीं क्योंकि अब पढ़ाया यही जाएगा, लेकिन फिर भी मैं पूछ लेना चाहता हूँ कि पहला टॉपिक क्या वास्तव में टेंस सही होता है? हाँ, वर्ब और कुछ, नाउन और कुछ? ठीक है ठीक है ठीक है, मैंने कहा उससे फर्क कुछ नहीं पड़ेगा, जो मन में आए बोलते जाओ, पढ़ाऊंगा मैं यही। हाँ
सर बेसिक करा दो सब सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट सब।
हाँ, और पता देखो होते हैं, क्या कर दूं, क्या कह रहे हैं? अठारह सौ सत्तावन की क्रांति दो हज़ार अठारह में हिला हुआ है क्या? देखो, जैसे मैं कल कह रहा था ना, वो बात जो मैं इंग्लिश में कहता हूँ वो वास्तव में सीरियस होती है। मोस्ट ऑफ थिंग्स डिपेंड, ज़्यादातर चीज़ें डिपेंड करती हैं, ठीक है। आप इंग्लिश क्यों सीख रहे हो ये डिपेंड करता है कि चैप्टर कौन सा पहला होना चाहिए। भाई इंग्लिश बोलने के लिए सीख रहे हो, ठीक है, स्कूल कॉलेज में जो लैंग्वेज के यूजेस होते हैं वो सीखने के लिए इंग्लिश पढ़ रहे हो, या कॉम्पिटिशन के लिए इंग्लिश पढ़ रहे हो। अगर कॉम्पिटिशन के लिए इंग्लिश सीख रहे हो, मतलब competitive exams देने उसके लिए इंग्लिश सीख रहे हो, ठीक है, तब तो फिर टेंस और वर्ब बढ़िया चैप्टर है। वर्ब भी ठीक है, ठीक है, लेकिन मैं वर्ब से इसलिए स्टार्ट नहीं करता क्योंकि मेरा जो वर्ब पढ़ाने का तरीका है ना उसमें टेंस के थोड़े रेफरेंस आते हैं, टेंस को रेफर करना पड़ता है, ठीक है। तो बहुत सी चीज़ें ऐसी होती हैं जो हम टेंस में सीख लेते हैं क्योंकि यहाँ पर सीखने का हमारे पास एक बहाना होता है, फिर हम उसको जब वर्ब पढ़ते हैं ना तो उसमें अप्लाई करते हैं। तो जो मेरा पढ़ाने का तरीका है वर्ब का वो मुझे अलाउ नहीं करता, नहीं तो वर्ब वास्तव में बेसिक चैप्टर है, ठीक है। लेकिन जिस तरीके से मैं कंपटीशन के यूजेस समझाता हूँ या कंपटीशन में आने वाले एग्जाम्पल्स को एक्सप्लेन करता हूँ, उसमें वर्ब के बहुत से ऐसे यूजेस होते हैं ना जो हमें समझने के लिए टेंस के बहुत से बेसिक जानने पड़ते हैं। अच्छा, टेंस में वर्ब का एक ही बेसिक चाहिए होता है, वो सबको पता होता है पहले से ही, ठीक है। तो इसलिए मैं टेंस को पहले, वर्ब को बाद में पढ़ाता हूँ। असल में होता है कि जिन जिन बच्चों ने नाउन का, मैं कह दूँ ये बुरा ना मान जाए तो, अगर याद करके इंग्लिश सीखनी है ना तो नाउन अच्छा चैप्टर है। अगर इंग्लिश को याद करके सीखना चाहते हो ना तो नाउन बढ़िया चैप्टर है, सब्जेक्ट और उससे भी बढ़िया है। लेकिन अगर इंग्लिश को वास्तव में समझ के सीखना चाहते हो तो फिर ये चैप्टर अच्छे होते हैं। तो हम लोग टेंस से शुरुआत करेंगे, ठीक है। कई वजह होती हैं, देखो एक तो वजह यही कि ये बड़ा इंपॉर्टेंट चैप्टर होता है, ठीक है। दूसरा मुझे लगता है कि इस चैप्टर के थ्रू जो हम लैंग्वेज के फंडामेंटल्स और बेसिक्स सीख लेते हैं ना, वो कोई दूसरा चैप्टर इतने मौके नहीं दे सकता हमें सीखने के, ठीक। एक और भी वजह होती है, जैसे हमारे जो वॉइस और नरेशन होते हैं ना, ठीक है, ये चैप्टर, और एक छोटा चैप्टर मैंने कल भी बताया होगा शायद, कंडीशनल्स, टेंस के बाद पढ़ेंगे, ठीक है। ये सब टेंस से रिलेटेड होते हैं। तो हम एक तरीके से ये कह सकते हैं कि टेंस चैप्टर को लेकर हमारी अंडरस्टैंडिंग जितनी क्लियर होगी ना, उतने ही अच्छे चैप्टर हमें वो भी समझ में आएंगे। तो इसलिए भी टेंस से शुरुआत कर देते हैं क्योंकि वो वास्तव में कंपटीशन के सिलेबस की तो बैकबोन कहा ही जा सकता है। इंग्लिश की बैकबोन नहीं कह सकते, लेकिन ये तो कह सकते हैं कि जो हमारा कंपटीशन का सिलेबस है उसकी बैकबोन तो कहीं ना कहीं पे टेंस है, ठीक है। तो टेंस से हम लोग खैर शुरुआत करेंगे। चलो सबसे पहले जान लेते हैं टेंस होता क्या है।
इन दोनों में से कोई भी बताइए जो दोनों लेट आए। टेंस क्या होता है?
सर समय।
काल।
सर, किसी भी एक्शन को पास्ट या प्रेजेंट में या फ्यूचर में बताने के लिए टेंस का इस्तेमाल होता है, या किसी भी इंसिडेंट को, एक्शन एंड इंसिडेंट्स।
हाँ बात तो तुम्हारी बहुत अच्छी है, लेकिन बस वो नहीं है जो मैं पूछ रहा हूँ। हाँ मैं ये पूछ रहा हूँ टेंस होता क्या है? तुम बता रहे हो टेंस करता क्या है या हम क्यों यूज़ करते हैं। मैं ये थोड़ी पूछ रहा क्या करता है टेंस या हम क्यों यूज़ करते हैं टेंस को। मेरा छोटा सा क्वेश्चन है कि टेंस होता क्या है?
Time sir, time
answer तुम्हारा सही है, ठीक है, हाँ, लेकिन टू the point वो बंदा था, उसने उस चीज़ का आंसर दिया जो मैंने पूछा था, तुम वो बता रहे हो जो मैं पूछ नहीं रहा।
time define करने के लिए।
टेंस क्या होता है? वर्ब की फॉर्म। छोटी सी बात है, टेंस होती है वर्ब की फॉर्म, ठीक है। तो हम ऐसे कह सकते हैं tense is a verb form, ठीक है। अच्छा, क्या करती है वर्ब की फॉर्म जिसे हम टेंस कहते हैं? हाँ, it is a verb form. Verb की एक ऐसी फॉर्म होती है which refers to some specific point in time, specific point in time. तो टेंस के यूजेज वगैरह सीखने से पहले ना थोड़ा सा टेंस की डेफिनेशन को एक बार रिफ्रेश कर लेते हैं। बहुत से बच्चे होंगे उनको नहीं रहेगी और बाकी जो है वो अपना क्लियर करें थोड़ा सा, ठीक है। और वो ध्यान देना hundred percent clarity. Tense is a verb form which refers to some specific point in time. अब ये जो डेफिनेशन है टेंस की, इसमें दोनों ही बातें छिपी हुई हैं। टेंस क्या होता है? वर्ब की फॉर्म। क्या करती है वर्ब की फॉर्म? टाइम के पॉइंट्स को रेफर करती है। तो टेंस क्या है वो भी इससे पता चल जाता है और वो क्या करता है वो भी पता चल जाता है, ठीक है। टेंस वर्ब की फॉर्म होती है, टाइम के पॉइंट्स को रेफर करती है, ठीक है। अब थोड़ा सा ना इसको हम और भी डिटेल में समझ लेते हैं जिससे क्लैरिटी का लेवल बढ़ता जाए। वर्ब क्या होता है बेटा? वर्ब क्या होता है? What do we call a verb? बोलेगा ही नहीं। अरे भाई वर्ब क्या होता है?
एग्जैक्टली नहीं पता
एग्जैक्ट नहीं बता सकते, जो पता वही बता दो।
Doing a thing, doing a thing, thing, doing a thing sir.
hmm, doing या thing, doing या हैपनिंग, Happening का करो, हाँ हैपनिंग। वर्ब हम कहते हैं किसी भी ऐसे वर्ड को जिससे किसी काम के होने के जाने का पता चले, ठीक है। तो वर्ब हम कहते हैं, मैंने कहा ना टेंस में वर्ब का एक ही रेफरेंस आता है छोटा सा, वो जनरली बच्चों को पता होता है, जिन्हें नहीं पता होता उन्हें बता दो, वो जान जाते हैं कि वर्ब एक ऐसा वर्ड होता है जिसके थ्रू हम किसी काम के होने के जाने को रेफर करते हैं। जैसे हमने यहाँ पर एक आ, क्या नाम वर्ड लिख दिया, सपोज हमने लिख दिया पेन, पेन के स्वेटर लिख देते हैं, ठीक है, तो ये एक्शन नहीं है, नेम है, तो हम इसको नाउन कैटेगरी मानेंगे कि ये वर्ड की जो कैटेगरी है वो नाउन है, ठीक है। लेकिन अगर हम यहाँ पर एक वर्ड लिख दें ईट, तो ये एक्शन है, एक्टिविटी है, तो हम इसे वर्ब कहेंगे, ठीक है। फिर अगर हम यहाँ पे एक वर्ड लिख दें वॉच, अब वॉच जो होता है वो एक नाम भी होता है डिवाइस का जिससे हम टाइम पता करते हैं, और वॉच देखना भी होता है, तो ये नाउन भी है और वर्ब भी। मतलब वर्ब हम किसी भी ऐसे वर्ड को कहते हैं जिससे किसी डूइंग या हैपनिंग का पता चले। Any word that refers to some action is a verb, ठीक है। तो कुछ वर्ड ऐसे होते हैं जो केवल नेम होते हैं, कुछ ऐसे होते हैं जो केवल एक्शन होते हैं, ठीक है। तो जो केवल एक्शन है वो वर्ब हो गए, जो केवल नेम है वो नाउन हो गए, कुछ ऐसे होते हैं वो इधर वे यूज किए जा सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा और भी कैटेगरीज होती हैं, एडजेक्टिव, एडवर्ब वगैरह, उनकी फिलहाल में भी हमें कोई जरूरत नहीं पड़ने जा रही। तो हम वर्ब कहते हैं किसी भी ऐसे वर्ड को जिससे मतलब किसी काम के होने या किए जाने का पता चले। उसके बाद में यहाँ पे जो हम लिख रहे हैं ना, हम वर्ब को टेंस नहीं कहते, हम उसकी फॉर्म को टेंस कहते हैं। तो वर्ब क्या होता है वो तो पता चल गया, वर्ब का मतलब any word that refers to some action, ठीक है। अब उसकी फॉर्म को हम कहते हैं टेंस। तो इसमें फॉर्म कितनी होती है जरा एक बार ये भी पता कर लेते हैं। हाँ, कितनी होती है? चार होती हैं। चलो ठीक है, मैं ये नहीं पूछता कि वर्ब की फॉर्म्स कितनी होती है, मैं ये पूछता हूँ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म कितनी होती है। हाँ, कितनी होती है? एक कौन कह रहा है? किसी ने तो एक कहा है तभी तो आवाज आई। एक किसने कहा? हद है। देखो ये जो मैं तुमसे पूछता हूँ ना, वो इसलिए नहीं पूछता कि तुम्हारे आंसर से मैं कुछ पढ़ाना बदल दूंगा या नहीं, वो मुझे जिस स्पीड से जैसे पढ़ाना है वैसे पढ़ाऊंगा। मैं केवल इसलिए जानना चाहता हूँ कि आज जो मैं मानता हूँ उसके अलावा तुम कुछ और तो नहीं मान रहे। वो बच्चे जो ये कहते हैं वर्ब की फर्स्ट फॉर्म एक होती है, वो बताएं जरा इनमें से कौन से वाली फर्स्ट फॉर्म है। हाँ, दोनों ही है ना, तो एक किसने कहा था? तो जो बच्चे अभी तक एक मानते हैं वो अपने को अब सही करें, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म एक नहीं दो होती है, ठीक है। अब इन दोनों फॉर्म्स को हम कैसे डिफरेंशिएट करेंगे, क्योंकि अभी तक हम पढ़ते हैं उसके हिसाब से ये है we one और ये है आ, क्या कहते हैं इसे we four, we five, ये वी फाइव है, लेकिन मैं कह रहा हूँ दोनों ही फर्स्ट फॉर्म होती हैं, ठीक है। फिर इन दोनों फर्स्ट फॉर्म में डिफरेंस क्या है? इनमें दोनों में डिफरेंस ये है कि ये जो गो है ना, ये है वर्ब की बेस फॉर्म। बेस का मतलब बेसिक। अच्छा, गोज जो है ये इस वर्ब की सिंगुलर फॉर्म है थर्ड पर्सन सब्जेक्ट्स के लिए, ठीक है। बेस फॉर्म क्या होती है जरा ये भी समझ लेना। कोई भी वर्ड की बेसिक फॉर्म, बेसिक फॉर्म का जिसमें कोई अल्टरेशन नहीं किया गया, जिसमें कोई ओमिशन कमीशन नहीं किया गया। जैसे मान लो हमने यहाँ पे एक वर्ब लिख दी ईट, तो ये जो वर्ड है ना, इस वर्ड की बेसिक फॉर्म है, तो हम इसे कहेंगे बेस फॉर्म। बेस फॉर्म कह दो, बेसिक फॉर्म कह दो, एक ही बात है।
लेकिन अगर हमें इसको सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ में लिखना पड़े तो हम इसको लिख देंगे ईट्स, ठीक है। ये इसकी सिंगुलर फॉर्म तैयार हो गई फर्स्ट फॉर्म की। सेकेंड फॉर्म में लिखना है पास्ट इंडेफिनिट टेंस बनाने के लिए एट लिख दिया। परफेक्ट टेंस या पैसिव वॉइस बनाना है, थर्ड फॉर्म जरूरत पड़ेगी, ईटन यूज कर लिया। कॉन्टिन्यूअस परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस टेंस में एनजी फॉर्म की जरूरत पड़ेगी, जेरंड प्रेजेंट पार्टिसिपल के लिए एनजी फॉर्म की जरूरत पड़ेगी तो ईटिंग लिख दिया, ठीक है। अब ये तो इस वर्ड की हो गई बेस फॉर्म। अच्छा, उसी बेस फॉर्म को मॉडिफाई करके हमने बाकी कुछ फॉर्म्स तैयार कर ली। तो देखो वर्ब तो एक ही है लेकिन उसकी फॉर्म कई हो गई। तो वर्ब तो एक ही है ईट, लेकिन ये उसकी डिफरेंट फॉर्म्स हैं, तो हम इसे कहेंगे base form, eat is the base form, और ईट्स है, एट है, ईटन है, ईटिंग है, ये इसकी डेराइव्ड फॉर्म्स हैं जो हमने उसी बेस फॉर्म को चेंज करके बाकी तैयार कर ली। तो अगर हम कहना तो किसी भी वर्ब की बेसिकली दो टाइप की फॉर्म्स होती हैं, एक वो जो उसकी ओरिजिनल फॉर्म होती है, ठीक है, और एक जो उसको मॉडिफाई करके बाकी फॉर्म्स तैयार कर ली जाती हैं। ये होती हैं वर्ब की फॉर्म्स। अब होता क्या है, हर एक वर्ब की फर्स्ट फॉर्म कम से कम एक तो मतलब दो तो होती हैं, लेकिन हम वर्ब्स को ऐसे नहीं पढ़ते। हम वर्ब्स की फॉर्म देखो पढ़ते कैसे, V one, V two, V three, V four और वी फाइव। हम वर्ब की फॉर्म्स ऐसे पढ़ लेते हैं क्योंकि हमें थोड़ा सा आसान लगता है बोलने में भी और याद रखने में भी। लेकिन अगर आसान लगता है लेकिन सही ना हो तो क्यों याद कर लेते हो इसे, ये सही थोड़ी है। ये जो V one, V two, V five हम वर्ब की फॉर्म्स पढ़ते हैं, ये भले ही हमें आसान लगता है और हमने इस तरीके से चीज़ों को याद कर लिया हो, लेकिन ये सही नहीं है। सही क्यों नहीं है देखो इसको भी समझ लेते हैं। एक वर्ब होती है बी, ठीक है, होना इसका मतलब होता है। इसकी एक बार फर्स्ट फॉर्म बताना तो is, M, R और बेस फॉर्म भी खुद भी फर्स्ट फॉर्म ही होती है, बेस फॉर्म भी फर्स्ट फॉर्म ही होती है, तो ये इसकी फर्स्ट फॉर्म्स हो गई। सेकंड फॉर्म बताना वॉज, वर। थर्ड फॉर्म बताना, हाँ बीन, कॉन्टिन्यूअस बीइंग। अब जरा इनको V one, V two, V three, V four, V five के हिसाब से कैटेगराइज करके देखो, कर पाओगे? कर पाओगे? कर ही नहीं पाओगे, क्योंकि अगर उस तरीके से करोगे तो देखना V one, V two, V three, V four, V five, V six, V seven, V eight, ये तो कहीं ज्यादा हो गई। अब हमें पता है, ये तो सभी को पता होता है, इंग्लिश आती हो ना आती हो, लेकिन ये तो लगभग सभी जानते हैं कि we eight नहीं होता। तो अगर we eight नहीं होता तो होता वी फाइव भी नहीं है, और अगर we six नहीं है, we seven नहीं होता तो होता we four भी नहीं है, और we six नहीं होता तो होता we three भी नहीं है। <clears throat> हम क्या करते हैं ना, कुछ चीजें ऐसी पकड़ लेते हैं, याद कर लेते हैं जो हमें ईजी लगती हैं, easy to remember, easy to apply. लेकिन ध्यान देना, ईजी और इफेक्टिव में ना बेसिक डिफरेंसेस होते हैं। कोई ऐसा जरूरी नहीं है कि जो चीजें इफेक्टिव है वो हमेशा ईजी होंगी या जो ईजी है वो हमेशा इफेक्टिव होंगी।
फिलहाल में हमारा प्राइमरी कंसर्न ये होना चाहिए कि what we learn that should be effective, कि जो हम सीखें वो इफेक्टिव हो, काम करे, लास्ट में पेपर वाले दिन उससे काम हो जाए, याद हो जाए आसानी से या लिख लें आसानी से, मतलब वो नहीं है, मतलब ये कि वो इफेक्टिव होना चाहिए। तो ये जो तरीका है ना V one V two V three V four, ये बोलने में अच्छा लगता है, लिखने में भी अच्छा लगता है, समझने में भी अच्छा लगता है, लेकिन ये केवल अच्छा लगता है, ये अच्छा है नहीं, अच्छा वो है। तो सबसे पहले हमें ये समझना है कि जो वर्ब की फॉर्म्स होती हैं वो ये होते हैं, first form, second form, third form और कॉन्टिन्यूस फॉर्म। हर एक वर्ब की फर्स्ट फॉर्म दो तो होनी है, एक बेस फॉर्म और एक सिंगुलर फॉर्म। बी की फर्स्ट फॉर्म चार होती है, वो अलग बात है, ठीक है। अब ये जो वर्ब की फॉर्म्स हैं, जब हम इनके थ्रू टाइम के पॉइंट्स को रेफर करते हैं तो हम इन्हें टेंस कहते हैं। एक चीज और भी समझना, ऐसा नहीं है कि वर्ब की फॉर्म्स जो होती हैं वो केवल टेंस ही होती हैं। हाँ, ये धीरे धीरे हम, मैंने कहा ना कि टेंस चैप्टर हमें जितना सीखने का मौका देता है ना, दूसरे चैप्टर उतना सिखा नहीं सकते, उनमें शुरू से याद करना शुरू हो जाता है, इसमें याद करने को कुछ है ही नहीं। जैसे हम ये टेंस पढ़ रहे हैं तो हमने कहा टेंस वर्ब की फॉर्म है, आगे टेंस खत्म हो जाएगा ना तो हम एक छोटा सा चैप्टर पढ़ेंगे mood, present subjunctive, imperative, subjunctive, ठीक है। ये सब मूड जो होते हैं ना वो भी वर्ब की फॉर्म ही होते हैं। फिर एक चैप्टर हम लास्ट में पढ़ेंगे वॉइस, अब वो भी वर्ब की फॉर्म होती है। तो ये जो टेंस है ये भी वर्ब की फॉर्म्स, मूड है वो भी वर्ब की फॉर्म्स, वॉइस है वो भी वर्ब की फॉर्म्स। अब इनमें डिफरेंस क्या होता है? डिफरेंस होता है फंक्शन का। टेंस वर्ब की वो फॉर्म्स होती हैं जिनके थ्रू हम टाइम के पॉइंट्स को रेफर करते हैं। अगर हम किसी वर्ब की फॉर्म के थ्रू टाइम के पॉइंट को रेफर करें, प्रेजेंट, पास्ट या फ्यूचर को, तो फिर हम उसे टेंस कहेंगे। अगर हम वर्ब की किसी फॉर्म के थ्रू स्पीकर के इंटेंशन को एक्सप्रेस करें कि कोई पर्सन किसी बात को किस इंटेंशन के साथ कह रहा है, तो हम उसे मूड कहेंगे, ठीक है। वॉइस वर्ब की वो फॉर्म होती है जिसके थ्रू हम ये एक्सप्रेस करते हैं कि जो उसका सब्जेक्ट है वर्ब का, वो डूअर ऑफ the action है या रिसीवर ऑफ the action है, मतलब उसने एक्शन को परफॉर्म किया या रिसीव किया है, ठीक है। मैंने कहा ना वर्ब बेसिक चैप्टर होता है, लेकिन मेरा जो वर्ब पढ़ाने का तरीका होता है वो मुझे अलाउ नहीं करता कि मैं वर्ब पहले पढ़ा लूँ, क्योंकि मैं वर्ब में टेंस के बहुत ज़्यादा रेफरेंसेस देता हूँ और टेंस में बहुत सी ऐसी चीज़ें क्लियर कर देता हूँ जिनकी वर्ब में हमें मदद मिलती है। तो टेंस भी वर्ब की फॉर्म है, मूड भी वर्ब की फॉर्म है, वॉइस भी वर्ब की फॉर्म है, फंक्शन इनके अलग अलग है। अगर हम वर्ब की फॉर्म के थ्रू टाइम के पॉइंट्स को रेफर करें तो उस वर्ब की फॉर्म को टेंस कहा जाएगा। अगर हम वर्ब की फॉर्म के थ्रू स्पीकर के इंटेंशंस को एक्सप्रेस करें कि उसको बात कहने का क्या इरादा है, क्या वो पॉइंट सामने रखना चाहता है, तो हम उसको मूड कहेंगे। अगर हम वर्ब की फॉर्म के थ्रू सब्जेक्ट के डूअर या रिसीवर होने को एक्सप्रेस करें तो हम उसे वॉइस कहेंगे। तो कुल मिला के मुझे लग रहा है धीरे धीरे हम आगे बढ़ पा रहे हैं। टेंस वर्ब की फॉर्म होती है जिसके थ्रू हम टाइम के स्पेसिफिक पॉइंट्स को रेफर करते हैं। ऐसा नहीं है कि केवल वर्ब की फॉर्म, मतलब वर्ब की फॉर्म केवल टेंस ही होती है, वर्ब की फॉर्म मूड भी होती है, वॉइस भी होती है, लेकिन उनके फंक्शन अलग होते हैं, वो टाइम के पॉइंट्स नहीं एक्सप्रेस करती। तो वर्ब क्या है समझ में आ गया। वर्ब का मतलब कोई भी ऐसा वर्ड जिससे हमें किसी काम के होने का या किए जाने का पता चले। वर्ब की फॉर्म्स कितनी होती हैं वो भी हमें पता चल गया। वर्ब की फॉर्म्स होती हैं first form, second form, third form और continuous form. V one, V two, V three मैं तो खैर कभी भी नहीं कहता, लेकिन आगे से कोशिश करना तुम लोग भी ना कहो। First form, second form, third form बोला करो।
अच्छा चलो ये कहानी यहाँ तक खत्म हो गई। अब आ जाते हैं यहाँ पर पॉइंट इन टाइम। तो वर्ब की फॉर्म जब टाइम के पॉइंट्स का रेफर करते हैं तो हम उसे टेंस कह देते हैं। जरा टाइम कोई बताएगा क्या होता है?
Interval between two action.
हाँ,
Interval between two action.
Interval between two actions. हालांकि बात तो थोड़ी बहुत सही है तुम्हारी भी। <clears throat> देखो मैं थोड़ा सा तुम्हें लगता है, हो सकता है लगूं कि ट्रिकी हो गया, लेकिन ऐसा है नहीं, मैं समझाना चाहता हूँ इसलिए थोड़ा सा यहाँ से शुरुआत करूंगा। अगर मैं टाइम को कहूँगा ना तो मैं ऐसे कहूँगा ये फोर्थ डायमेंशन होती है, ठीक है। टाइम जो वर्ड होता है ना, इसको घड़ी के कैलेंडर का टाइम नहीं मानना, वो उसका मैनिफेस्ट है, ठीक है। जो टाइम हम कहते हैं ना ब्रॉड मीनिंग में, जनरल वर्ड जो टाइम होता है, ये होता है डायमेंशन एक, ठीक है। कोई बच्चा डायमेंशन की मीनिंग डेफिनेशन बताएगा? अरे कुछ भी बता दो यार, पढ़े लिखे, मुझे पता है ज़्यादातर बच्चे मेरे पास पढ़ने वाले साइंस साइड के होते हैं, ठीक है। तो जल्दी से डायमेंशन की स्पेलिंग बता दो, स्पेलिंग पूछ रहा हूँ, डेफिनेशन बता दो।
वो लाइन ऑफ एक्शन जहाँ पे बॉडी मूव करती है, चाहे वो लीनियर हो सकती है।
हम्म लाइन ऑफ एक्शन जहाँ पे बॉडी मूव करती है, हाँ ठीक है। और तीनों एक्सिस हो।
तीनों एक्सेस हो।
अगर कोई बॉडी मूव ना करे तो कोई डायमेंशन होगी या नहीं होगी?
वो नहीं, पॉइंट पे रहेगी।
क्यों नहीं होगी? Can we relate two bodies, they are not in moving condition, can we relate them? तो रिलेट करने के लिए कुछ तो यूज करोगे, वही तो डायमेंशन होता है। तो क्या हम ऐसे कह सकते हैं कि dimension is an aspect of relation और मेजरमेंट? अगर हम कहें जनरल डेफिनेशन में, तो क्या हम ये मान सकते हैं कि डायमेंशन एक ऐसा एस्पेक्ट होता है जिसके थ्रू हम रिलेट करते हैं चीजों को या मेजर करते हैं? बड़ी छोटी सी बात है, कोई बच्चा साइंस साइड का नहीं होगा उसको भी पता होगा। जैसे मैथ्स पढ़ते हो, ठीक है, ज्योमेट्री वगैरह, तो टू डी होता है, थ्री डी होता है। अब जैसे हाइट थर्ड डायमेंशन है, तो ये है क्या? एस्पेक्ट ही तो मेजरमेंट का है, ठीक है। वॉल्यूम को मेजर करना है तो कैसे करोगे? हाइट से रिलेट करके कर पाओगे, नहीं तो वॉल्यूम तो पता चलेगा ही नहीं, नहीं तो एरिया लिए बैठे रहो, ठीक है। तो लेंथ विड्थ, ये दो ये दो एस्पेक्ट है मेजरमेंट के, ठीक है। लेंथ को ब्रेथ के थ्रू हम एरिया वगैरह फाइंड कर लेते हैं। अगर हमें कभी किसी का वॉल्यूम पता करना है तो उसमें हाइट की भी जरूरत पड़ जाएगी, तो हाइट एक तीसरा एस्पेक्ट हो गया। अब मैं कह रहा हूं कि टाइम भी एस्पेक्ट है, टाइम जो है ये भी एक डायमेंशन है that we use to relate all the actions happening around और विद अस। हमारे साथ होने वाली जितनी भी घटनाएं या हमारे आसपास होने वाली जितनी भी घटनाएं हैं जिससे हम रिलेट करते हैं वो टाइम है। टाइम एक डायमेंशन है। आप टाइम ना हो तो आप कैसे बताओगे कोई भी चीज? एक चीज सोचो, जैसे हम घर से निकले, ठीक है, तो वो टाइम, घर से मुखर्जी नगर तक आने जितना टाइम लगा, मतलब जो ड्यूरेशन रही बीच में इन्वॉल्व, वो भी टाइम, ठीक है। फिर हमने यहाँ पे पढ़ाई की, कितने टाइम तक पढ़े वो भी टाइम, कितने बजे क्लास छूटी वो भी टाइम, मतलब everything is related to time. हमारे साथ होने वाली सारी घटनाएं, हमारा पूरा एग्जिस्टेंस से रिलेटेड टू टाइम है।
तो टाइम एक डायमेंशन है जिससे हम रिलेट करते हैं all the events happening with और अराउंड our self. हमारे साथ या हमारे आसपास होने वाली हर एक घटना को हम टाइम से रिलेट करके एक्सप्रेस कर पाते हैं। टाइम से रिलेट नहीं करोगे तो कैसे एक्सप्रेस कर पाओगे, बता ही नहीं पाओगे उसके बारे में। तो एक डायमेंशन है ये, जैसे लेंथ ब्रेथ हाइट होती है। एक छोटा सा एग्जाम्पल, ठीक है, और बात बहुत क्लियर हो जाएगी अगर बात समझ में आ जाए जो कही जा रही है। एक मूवी है लूसी, अब मुझे लगता है बहुत से बच्चों ने देखी होगी। देखी लूसी मूवी किसी ने? किसने देखी? स्टोरी बता दो एक बार।
सर वो यूसेज होता है उसका ब्रेन का, मतलब कितने परसेंट यूज करते हैं ब्लड में।
अच्छा हाँ ठीक है, खत्म। शाबाश, क्या मूवी है। आ, पूरा सेंटेंस भी नहीं, फुल स्टॉप भी नहीं रखा, बीच में छोड़ के चला गया, खत्म हो गया। तो मत बेटा लूसी मूवी की कहानी बता दो।
सर उसमें एक अ, लड़की रहती है, तो वो लोग स्मगलिंग करते हैं।
हाँ
तो एक केमिकल होता है S P C S four C P S four
C P H four.
C P H four, हाँ सी पी एच फोर, हाँ ठीक है।
नाम का, तो उसको मतलब स्मगलिंग करते हैं उसका।
हाँ
तो, तो क्या होता है, नहीं नहीं सर, उसका क्या है, वो, वो उसको मारते वारते हैं तो वो रिएक्ट हो जाता है उसके बॉडी में, रिएक्शन करने लग जाता है।
पैसे नहीं देते वो लोग फिर। हम्म हम्म
तो उसका क्या होता है, दिमाग चलने लगता है बहुत तेज़ी से, तो वो सारी चीज़ें उसको दिखने लग जाती हैं, मतलब उसके अंदर एक शक्ति आ जाती है।
हम्म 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 खत्म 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 हो गई बात।
मतलब उसमें टाइम के बारे में बताया, मतलब टाइम।
अरे खत्म करो ना अब, खत्म हो गई बात, हो गई, चलो बढ़िया, अब मैं पूरी करता हूँ, ठीक है। मैं बस ये देखना चाहता था कि वास्तव में लूसी जैसी मूवी देखने वाले बच्चे हमारे पास पढ़ने आते हैं, ठीक है। पता है इस मूवी में ऐसे एक मिनट में तुम्हें बता देता हूँ जिससे कि तुम अपने को रिलेट कर लो जो मैं दिखाना चाह रहा हूँ, ठीक है। असल में जो सीखना होता है ना, ये अपना पॉइंट ऑफ व्यू शेयर करना होता है कि हम इस लैंग्वेज को देखते हैं तो कैसे देखते हैं, वो मैं अपना पॉइंट ऑफ व्यू अगर तुम्हारे साथ शेयर कर पाया तो मैं तुम्हें सिखा पाया और तुम सीख पाए, ठीक है। तो मैं ऐसे बताता हूँ, इसमें क्या होता है, ये जो लूसी है ना, एक करेक्टर नेम है, जो मतलब जो उसकी हीरोइन है मूवी की, उसका नाम ही लूसी होता है, करेक्टर नेम है। अब वैसे तो वो है क्या नाम, जॉनसन स्कारलेट, ठीक है, ये है ना। और उसमें क्या होता है कि कुछ स्मगलर्स होते हैं, वो एक सिंथेटिक केमिकल होता है सी पी एच फोर, उसको स्मगल करते हैं। तो वो क्या करते हैं, दो चार लोग पकड़ते हैं, उनके पेट में ऑपरेशन करके, मतलब डरा धमका के उनके पेट में ऑपरेशन करके पाउच रख देते हैं और उनको फ्लाइट से भेजते हैं कि जहां तुम पहुंचोगे वहां पे पेट से निकाल लिया जाएगा, ठीक। अच्छा, उस लड़की के पेट में भी वो रख देते हैं ऑपरेशन करके। फाइट में क्या होता है, बीच में वो जो एक पाउच होता है ना, वो उसके पेट में बस्ट हो जाता है। बस्ट हो जाने से वो केमिकल उसकी बॉडी के साथ में रिएक्ट करने लगता है। बायो रिएक्शन होने से क्या होता है कि उसकी बॉडी में न्यूरॉन्स एक्टिव हो जाते हैं। न्यूरॉन्स तुम लोग मुझे लगता है जानते ही होगे, unit of our nervous system. हमारा जो नर्वस सिस्टम है ना, तंत्रिका तंत्र कहते हैं, क्या बोलते हैं हिंदी में, उसकी यूनिट होती है न्यूरॉन। तुम ऐसे मान सकते हो कि यूनिट ऑफ our brain.
हमारे ब्रेन की यूनिट होती है, तो उसके न्यूरॉन्स एक्टिव होने लगते हैं। न्यूरॉन्स का मतलब एक्टिव होने का मतलब समझना, न्यूरॉन्स के एक्टिव होने का मतलब है कि ब्रेन की एफिशिएंसी का एक्टिव हो जाना, ठीक है। ये तो सभी ने पढ़ा होगा, नहीं सुना होगा कि हम अपने दिमाग का पाँच से आठ परसेंट या पाँच से दस परसेंट यूज करते हैं। इंसान इतना यूज कर पाता है, पाँच सात परसेंट यूज करता है, दस महीने ज़्यादा ही लिख दिया, खैर ठीक है। वो भी वो जो समझना चाहते हैं, जो याद करना चाहते हैं वो इतना भी नहीं यूज करते, ठीक है, वो अपना पूरा बचा के रखते हैं। तो हम इंसान इतना दिमाग का यूज करते हैं। उस मूवी से अगर मैं तुम्हें रेफरेंस दूं तो उस मूवी में ये बताया कि जो डॉल्फिन्स होते हैं ना वो सबसे ज़्यादा यूज करते हैं अपने ब्रेन का, ट्वेंटी परसेंट, ठीक है। हाँ, अब होता क्या है कि ये जो सी पी एच फोर है जब रिएक्ट करता है ना उसकी बॉडी में तो न्यूरॉन्स एक्टिव होने लगते हैं। न्यूरॉन्स एक्टिव होने का मतलब ब्रेन का एक्टिव होना, दस परसेंट, पंद्रह परसेंट, पच्चीस परसेंट, तीस परसेंट, चालीस परसेंट, साठ परसेंट, मतलब लास्ट में वो हंड्रेड भी हो जाता है वैसे, ठीक है। तो उसमें ये दिखाया मूवी में कि अगर हमारे ब्रेन की एफिशिएंसी रिवील हो जाए तो हमारे साथ में क्या फिनोमिना होंगे। तो ये जितने बैरियर्स होते हैं ना टाइम के, डिस्टेंस के, ये सारे खत्म होने लगते हैं उसके लिए। जब उसकी मतलब ब्रेन की एफिशिएंसी बढ़ने लगती है तो जैसे लाइट है, इंफ्रारेड है, अल्ट्रावायलेट है, ठीक है, वो हर एक चीज़ सुन लेती है। साउंड वेव्स हैं, रेडियो वेव्स हैं, एक्सरे लाइट्स हैं, सब सब उसको विजिबल हो जाता है। Everything is perceptible. उसका परसेप्शन इतना तगड़ा हो जाता है कि कोई भी चीज़ ऐसी नहीं होती जिसको पता ना हो, हर एक चीज़ उसके नोटिस में होती है। पास्ट, प्रेजेंट, फ्यूचर, सब कुछ, दीवार के उस पार क्या है वो भी, पेट के अंदर क्या है वो भी। तो उसमें ये मूवी में दिखाया। <clears throat> खैर अब मैं बुलाता हूँ उस बात पे कि मैं इसको यहाँ से क्यों रिलेट कर रहा हूँ लूसी मूवी को। उस मूवी में ना एक जगह पे वो टाइम को डिस्क्राइब करती है, तो जो उसने टाइम का डिस्क्रिप्शन दिया ना, मैं वो चाहता था कि उसको तुम समझो। वो टाइम को डिस्क्राइब करती है लूसी, एक फिजिसिस्ट है उसमें, तो उसको समझाती है। तो वो कहती है कि time is the only absolute thing in this universe and everything else is relative to it. कि इस यूनिवर्स में हर एक चीज़ जो है ना वो सापेक्षिक है, मतलब रिलेटिव है टाइम के, और टाइम है अल्टीमेट, टाइम है एब्सोल्यूट। अगर टाइम है तो सब कुछ है, टाइम नहीं तो कुछ नहीं। और कितने अच्छे एग्जाम्पल से इसको समझाती है देखना। वो कहती है मान लो एक रेसिंग ट्रैक है, ठीक है, यहाँ पे एक ऑब्जर्वर है और एक कार है ना वो बार बार आ रही है, तो हम उसको देख पा रहे हैं। अगर हम उस कार को इनफाइनाइट स्पीड दे दें तो क्या वो कार हमें दिखाई पड़ेगी? नहीं दिखेगी। कहाँ गई वो कार और क्यों नहीं दिख रही?
टाइम टाइम ही दिखाई ना वो।
वो इसलिए नहीं हमें दिख पा रही है क्योंकि उसको हम रिलेट कर रहे थे टाइम से, ठीक है। लेकिन जो उसको इनफाइनाइट स्पीड दे दोगे तो वो जो गैप था उसके आने और जाने के बीच का, जिसको हम टाइम कह रहे थे, वो खत्म हो गया, तो वो कार भी खत्म हो गया। तो मैं जो तुम्हें समझाना चाहता हूं, ये टाइम जो है ना फोर्थ डायमेंशन है, इसी से हमारा एग्जिस्टेंस है। हम अपने साथ होने वाली हर एक चीज को रिलेट ही टाइम से करते हैं। तो टाइम उसी तरीके से डायमेंशन हो गया। अगर ये नहीं है तो आप कैसे रिलेट करोगे? अपने साथ होने वाली, अपने आसपास में होने वाली घटनाओं को नहीं बता पाओगे, ठीक है। फिलहाल में जो टाइम होता है ना, इसको हम अपने फिजिकल वर्ल्ड में दो तरीके से एक्सप्रेस करते हैं, एक पॉइंट्स में और एक ड्यूरेशन में।
भाई जो टाइम है वो तो फैदमलेस है, उसको तो आप क्या मेजर कर लोगे, वो इनफाइनाइट है, ठीक है। लेकिन हम उसको रिलेट करने के लिए अपनी घटनाओं से जिस तरीके से एक्सप्रेस करते हैं वो दो तरीके हैं, एक पॉइंट्स में और एक ड्यूरेशन में, ठीक है। मान लो ये टाइम लाइन हो गई, ये तो इनफाइनाइट है, इस पे एक पॉइंट ये हो गया, ये पॉइंट मान लो कोई डेट हो गई, कोई डे हो गया, कोई आवर हो गया, कोई डिकेड हो गया, कोई सेंचुरी हो गई, कुछ भी हो गया। एक दूसरा पॉइंट ये हो गया। अब ये जो दोनों पॉइंट है ना, ये भी टाइम है, और इन दोनों के पॉइंट के बीच का जो इंटरवल है ये भी टाइम है। तो टाइम को हम दो तरीके से एक्सप्रेस करते हैं, इधर इन पॉइंट्स और एज अ ड्यूरेशन। ड्यूरेशन का मतलब दो पॉइंट्स के बीच का इंटरवल। तो जो हम टाइम को अपने मतलब अपनी दुनिया में जो हम लोग टाइम को रिलेट करते हैं घटनाओं को, तो वहां पे टाइम का मतलब हमारे लिए पॉइंट है, ड्यूरेशन होता है। अब हम इसे कह सकते हैं कि हाँ ये वो टाइम हो गया जो घड़ी में कैलेंडर में होता है। तो जो घड़ी या कैलेंडर में हमें दिखाई पड़ता है वो टाइम ही है, पॉइंट है, ड्यूरेशन है। लेकिन मैं जिस टाइम के शुरू में बात कर रहा हूँ वो ये है, फोर्थ डायमेंशन है, ठीक है, जिससे होने वाली हर एक घटना को रिलेट किया जाता है, ठीक है। तो जब हम टाइम कहते हैं ना, टाइम से मतलब होता है हमारा फोर्थ डायमेंशन से, जिससे कि हर एक चीज को रिलेट किया जाता है। बी आर चोपड़ा का महाभारत आता था तो शुरू में जो पहिया सा घूमता रहता था, ठीक है, वो क्या उस समय डायलॉग आता था उसका, काल नहीं बोलता था, खैर वो बोलता था मैं समय हूँ, ये बोलता था ना मैं समय हूँ, तो बस उसी समय की बात हो रही, वो समय जिसने सब कुछ देखा, ब्रह्मांड की हर एक चीज उसके सामने से होके गई है, ठीक है। ये जो फोर्थ डायमेंशन है जिसे हम टाइम कह रहे हैं, ठीक है, इसके डिफरेंट पॉइंट्स होते हैं, ये हमारे रिलेशन में होते हैं, ठीक है, ठीक है। अगर हम अपने से रिलेट करें तो हम टाइम को डिफरेंट पॉइंट्स में, डिफरेंट जोन्स में कैटेगराइज कर सकते हैं। इन पॉइंट्स को हम प्रेजेंट, पास्ट या फ्यूचर कहते हैं। मतलब हमने अपनी सुविधा के लिए चीज़ों को रिलेट कर लें उनसे, तो हमने टाइम को भी डिवाइड कर दिया, सपोज कर लिया, ठीक है। तो वो जो पॉइंट्स हम जिनके थ्रू इवेंट्स को रिलेट करते हैं टाइम से, उन्हें प्रेजेंट, पास्ट, फ्यूचर कहा जाता है। प्रेजेंट, पास्ट, फ्यूचर क्या सबको पता है। Present means something that is existing, past means something that has gone, और future means that is something will come, ठीक है। तो फ्यूचर मतलब कुछ ऐसा जो भी होगा, पास्ट का मतलब जो हो गया और प्रेजेंट का मतलब जो है। ये जो टाइम के पॉइंट्स हैं प्रेजेंट, पास्ट, फ्यूचर, जब हम इन्हें रेफर करते हैं वर्ब की फॉर्म के थ्रू, तो हम उस वर्ब की फॉर्म को टेंस कहते हैं। तो टेंस कुल मिला के वर्ब की फॉर्म होती है जिसके थ्रू हम टाइम के पॉइंट्स को रेफर करते हैं। वर्ब का मतलब होता है any word that refers to some action. Verb की फॉर्म का मतलब होता है फर्स्ट, सेकंड एंड थर्ड और कॉन्टिन्यूअस भी, ठीक है। टाइम का मतलब होता है the ultimate dimension that we relate every action with, और टाइम के पॉइंट्स का मतलब होता है प्रेजेंट, पास्ट, फ्यूचर। अब मुझे लगता है टेंस क्या होता है ये बात हमें समझ में आ गई होगी, टेंस क्या करता है वो भी समझ में आ गया होगा, ठीक है। अब हम बढ़ते हैं इससे आगे कि चलो टेंस की डेफिनेशन आ गई। अब टेंस की डेफिनेशन आने से नंबर तो नहीं आ जाएंगे, पेपर में क्वेश्चंस तो नहीं हो जाएंगे, उनके लिए हमें और भी कुछ जरूरत पड़ेगा। वो जो और कुछ जरूरत पड़ेगा उसको भी हमें सीखना है। तो सबसे पहले ये पता कर लें वो और है क्या जो हमें सीखना है। देखिए मैं तो कहूँगा दो ही चीज़ें हैं जो हमें सीखनी है। एक तो हमें सीखना है टेंस का आइडेंटिफिकेशन, जो हमारे कंपटीशन के सिलेबस में टेंस पे बेस्ड क्वेश्चंस आते हैं, या जैसे मैंने कहा कि वॉइस है, कंडीशनल है, नरेशन है, इन सब में टेंस की ज़रूरत पड़ेगी। तो किन चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी वहाँ पे? ट्रांसलेशन मीनिंग की क्या ज़रूरत पड़ेगी? ट्रांसलेशन मीनिंग से तो कुछ होगा नहीं, जितनी चाहे मीनिंग निकाल लो, ठीक है। हमें वहाँ पे ज़रूरत पड़ती है इन दोनों चीज़ों की। <clears throat> तो हमें यही सीखना है, हमें दो चीज़ें टेंस में लेकर सीखनी है। एक तो हमें टेंस का आइडेंटिफिकेशन सीखना है और हमें टेंस का करेक्शन सीखना है। आइडेंटिफिकेशन से मतलब समझ लेना, आइडेंटिफिकेशन से मतलब ये है कि मान लो किसी सेंटेंस में कोई टेंस लिखा हुआ है तो हम उसे पहचान पाएंगे कौन सा टेंस लिखा हुआ है, ठीक है। करेक्शन का मतलब भी समझ लेना, करेक्शन का मतलब ये है कि अगर मान लो हमने टेंस को आइडेंटिफाई कर लिया कि हाँ भाई इस सेंटेंस में ये टेंस यूज हुआ है, तो हमें ये भी पता चल पाए ये सही लिखा है या गलत लिखा, और अगर गलत लिखा है तो क्या करने से सही होगा, ठीक है। तो जो हम टेंस पढ़ेंगे, जनरली मैं दो हफ्ते में टेंस पढ़ाता हूँ, इस हफ्ते और अगले हफ्ते टेंस ही चलेगा, ठीक है। तो हमें ये दो ही चीज़ें सीखनी है। एक हमें सीखना है टेंस को पहचानना कि सेंटेंस में कौन सा टेंस यूज हुआ है, ये हम पहचान लें। ये बड़ी छोटी सी बात होती है, आधे घंटे में तुम सीख जाओगे। फिर जो हम पूरे दो हफ्ते चलाएंगे वो यही चलाएंगे कि अगर किसी सेंटेंस में कोई टेंस यूज हो रहा है तो हमें कैसे पता चलेगा ये कौन सा टेंस है और ये सही है या गलत है, और अगर वो गलत है तो क्या करने से वो सही होगा, ठीक है। आइडेंटिफिकेशन जब हमारा क्लियर हो जाता है ना टेंस का, तो ये जो वॉइस और नरेशन में चैप्टर बता रहा था ना, इनके क्वेश्चन हमसे सटासट होने लगते हैं। उसमें से वॉइस और नरेशन के पैंतालीस क्वेश्चन आते हैं मेंस के पेपर में, सीजीएल और सीपीओ में, और उसमें अगर हमें टेंस वगैरह आइडेंटिफाई करना सही से आता है, हमने मीनिंग और ट्रांसलेशन नहीं सीखा है, लोग कहते हैं ट्रांसलेशन के चक्कर में मतलब टेंस सीखना होता है और मीनिंग सीख लेते हैं, चुका है प्रेजेंट परफेक्ट, ठीक है। तो वो मीनिंग और ट्रांसलेशन जो सीख लेते हैं ना, उसकी वजह से दिक्कत करते होंगे, नहीं तो ये वॉइस नरेशन सबसे आसान पार्ट होते हैं हमारे। अगर हमें टेंस आइडेंटिफाई करना होता है ना, तो ये आइडेंटिफाई करना आता है ना, तो ये सेकंड्स में होने वाले क्वेश्चंस होते हैं। कुछ हाँ चीज़ें होती हैं जिनके लिए हमें इन्हें पढ़ना पड़ता है। करेक्शन जब हमें क्लियर हो जाता है तो टेंस पे बेस्ड जितने क्वेश्चंस आते हैं वो, और जो हम छोटा सा चैप्टर कह रहे हैं कंडीशनल, ये हमारे क्लियर हो जाते हैं। तो मैंने कहा कि टेंस जो है वो फोर चैप्टर्स का बेस है, ठीक है। इनमें से दो चैप्टर्स तो ऐसे हैं जो टेंस के आइडेंटिफिकेशन से ही क्लियर हो जाते हैं, ठीक है। दो ऐसे होते हैं वो हमें तभी क्लियर हो पाते हैं जब हमने टेंस को डेप्थ से समझ रखा होता है कि ये कब गलत होता है, क्यों गलत होता है और कैसे सही होता है, ठीक। बात शुरुआत में कर लेते हैं आइडेंटिफिकेशन की। मैंने एक सेंटेंस लिखा यहाँ पर, he he hit me, I am hit by him, I was hit by him। अब देखो हमने यहाँ पे एक सेंटेंस लिखा he hit me, ठीक है, और हमने इसके वॉइस चेंज करके दो ऑप्शन लिख दिया, I am hit by him, I am hit by him और I was hit by him. Answer बता दो, फर्स्ट सेकंड जो भी अपना जो भी। अच्छा एक चीज बताओ, क्या जब कभी हम वॉइस चेंज करते हैं तो टेंस चेंज होता है? ये तो बेसिक बातें हैं, सबको ही पता होंगी, जिसको ना पता हो आगे हमेशा ध्यान रखे कि वॉइस चेंज करते टाइम टेंस नहीं चेंज होता। तो हम यहाँ पे देख रहे हैं जो हमें दो ऑप्शन दिए ना, यहाँ पे टेंस है प्रेजेंट और यहाँ पे टेंस है पास्ट। अब हमें पता है ये दोनों आंसर तो हो नहीं सकते क्योंकि ये दो अलग अलग टेंस हैं। अगर हम ये जान पाए कि हमारे क्वेश्चन का टेंस क्या है तो ये भी जान जाओगे कौन सा आंसर है। अच्छा, फिर हमने कहा कि टेंस वर्ब की फॉर्म होती है, टेंस पहचानना है तो वर्ब की फॉर्म पहचाननी पड़ेगी। ये कौन सी वर्ब की फॉर्म है? नहीं, ये वाली, ये देखो होता पता है क्या, हिट की फर्स्ट, सेकंड और थर्ड तीनों फॉर्म सेम होती हैं। अब ये जो छोटी छोटी बातें मैं बता रहा हूँ ना, इनका ध्यान रखना। वर्ब के थर्ड फॉर्म बिना हेल्पिंग वर्ब के कभी नहीं यूज होती, ठीक है, तो थर्ड फॉर्म तो वो होने से रही। अच्छा, अगर फर्स्ट फॉर्म लिखोगे तो सब्जेक्ट है सिंगुलर, सिंगुलर फॉर्म लिखनी पड़ेगी, तो फर्स्ट फॉर्म भी होने से रही, ये आंसर। तो ये सेकंड फॉर्म है। अब अगर ये वर्ब की सेकंड फॉर्म है तो पास्ट इंडेफिनिट टेंस है, ठीक है। जब हम वॉइस चेंज करते हैं तो टेंस चेंज होता नहीं, ये आंसर ये गलत हो गया। मीनिंग और ट्रांसलेशन ना बदतमीजी होती है, वो जिसको करना हो शौक में वो करे, नहीं तो इंग्लिश में हमें कोई मीनिंग और ट्रांसलेशन निकालने की जरूरत नहीं पड़ती कभी। हर एक चीज़ ऐसे क्लियर है, हर एक चीज़ इंटरप्रेटेबल है। तो हमने टेंस पहचान लिया कि हमारा क्वेश्चन पास्ट इंडेफिनिट टेंस का है, तो जो हमारा आंसर आएगा वो भी पास्ट इंडेफिनिट का ही होगा, एक ही ऑप्शन है, वही आंसर हो गया। चलो एक और तरीके से समझ लेते हैं। <coughs> मान लो हमने यहाँ पे एक सेंटेंस लिखा, he had some money, he had some money, इसका टेंस होता ना, पास्ट टेंस नहीं होता, पास्ट टाइम का पॉइंट होता है। टेंस होते हैं past indefinite, past continuous, past perfect, past perfect. हाँ, अच्छा टेंस होता क्या है? वर्ब की फॉर्म। ये जरा वर्ब की फॉर्म बताना तो कौन सी है? सेकंड फॉर्म है। अब देखो जैसे अभी हमने बी की फॉर्म लिखी थी ना, वैसे यहाँ पे हैव की फॉर्म भी होती है, ठीक है। हाँ, ये जो वर्ड है ना हैव, ये मेन वर्ब भी होता है, हेल्पिंग वर्ब भी होता है। जब ये मेन वर्ब होता है तो इसकी फर्स्ट फॉर्म बताना, और हैज और हैव भी होती है ना, हैज हो गई सिंगुलर फॉर्म और हैव हो गई बेस फॉर्म का करो, प्लूरल नहीं होती कोई फॉर्म, लेकिन बेस फॉर्म का करो, बेस फॉर्म। ये बेस फॉर्म है, ये थर्ड पर्सन के सिंगुलर फॉर्म है। Second form, third form, I N G form, having. तो ये इस वर्ब की डिफरेंट फॉर्म्स हो गए।
अब ये अगर ये हेल्पिंग वर्ब होगी तब तो हम इसके बाद मेन वर्ब की थर्ड फॉर्म लिखेंगे, अदरवाइज ये मेन वर्ब खुद ही होती है। तो हम यहाँ पे देख रहे हैं जो हैड हमने लिखा ना, ये हेल्पिंग वर्ब नहीं है, ये हमारी मेन वर्ब है, क्योंकि अगर ये हेल्पिंग वर्ब होती है तो इसके बाद हम मेन वर्ब लिखते हैं, यहाँ पे कोई मेन वर्ब नहीं लिखी। अच्छा, अब फिर हमें उसकी फॉर्म पहचाननी है वो कौन सी फॉर्म है। अब देखो या तो सेकंड फॉर्म होगी या थर्ड फॉर्म होगी, थर्ड फॉर्म बिना हेल्पिंग वर्ब के आती नहीं, तो इसका मतलब ये सेकंड फॉर्म है। अगर ये सेकंड फॉर्म है तो हमारा पास्ट इंडेफिनिट टेंस हो गया। अब मान लो ये जो सेंटेंस हमने लिखा ना, he had some money, ये किसी इनडायरेक्ट डायरेक्ट नरेशन की रिपोर्टेड स्पीच है। तो जब हम उस डायरेक्ट नरेशन को इनडायरेक्ट बनाएंगे तो इस रिपोर्टेड स्पीच को जो कि पास्ट इंडेफिनिट टेंस में है, पास्ट परफेक्ट टेंस में चेंज करना पड़ेगा। तो पास्ट परफेक्ट बनाओगे तो हैड हेल्पिंग वर्ब के साथ में मेन वर्ब की थर्ड फॉर्म लिखनी पड़ेगी। मेन वर्ब है हैड, उसकी थर्ड फॉर्म भी हैड ही होती है, पास्ट परफेक्ट की हेल्पिंग वर्ब हैड होती है, तो ये ऐसे लिखना पड़ेगा। तो हमें ये सेंटेंस ऐसा लिखना पड़ेगा, he had had some money. अब बहुत सा बच्चा रहेगा ना, वो इसको लेकर गलत मान लेगा, वो ये मान लेगा कि ये दो हैड हैड गलत हो गए। अच्छा क्यों गलत हो गए ये उसे खुद भी नहीं पता, बस उसकी बदतमीजी है कि दो हैड क्यों आ गए, दो हैड आ गए, उससे कुछ मांग तो रहे नहीं है, लेकिन उसको अच्छा नहीं लगेगा, क्योंकि जब हमारे पास क्लैरिटी नहीं होती ना तो हम ऐसे दो उल्टे सीधे तुक्के मारते हैं, ये दो एडजेक्टिव क्यों आ गए, दो हैड क्यों आ गए, पांच ही एडजेक्टिव क्यों आ गए, ठीक है। ये सही है एक बात, ठीक है। एक तो वो इसलिए इसको गलत मानेगा कि उसको ये बोलने में अजीब लग रहा होगा। अभी भी बात मानो या ना मानो, हमारा जो हिंदी बेल्ट के जो बच्चे इंग्लिश सीखते हैं ना, उसमें से पचासी परसेंट से ज़्यादा बच्चा जो होता है ना वो इंग्लिश को बोल कर ही सीखता है। वो पढ़े कहीं से पढ़े, चाहे बुक से, चाहे नेट से, चाहे कोचिंग से, लास्ट टाइम जो उसको पेपर करना होगा तो बोल के ही देखेगा, बोलकर सेंटेंस सही लगा सही, गलत लगा तो गलत, ठीक है। तो ये जो बदतमीजी होती है ना, इसकी वजह से हमें कभी कॉन्फिडेंस नहीं आ पाता। वो बोल के देखेगा हैड हैड, उसको अटपटा लगेगा क्योंकि ज़्यादा ये बोलचाल में यूज होता नहीं है, ठीक है, तो उसको अटपटा लगेगा, बस वहीं पर गलत हो गया। अच्छा दूसरी एक और भी वजह, वो इसको ऐसे नहीं लिखेगा, इसलिए नहीं लिखेगा क्योंकि उसने हैड को पास्ट परफेक्ट मान लिया था। उसने क्या किया, इस he had some money को पास्ट परफेक्ट मान लिया, तो अगर उसने अगर इसी को पास्ट परफेक्ट मान लिया वो चेंज क्यों करे, ये तो उसे पता है कि पास्ट परफेक्ट नहीं चेंज होता, वो चेंज ही नहीं करेगा। तो सबसे बेसिक चीज क्या है कि टेंस को पहचानना है, और ये सबसे आसान काम है। यहाँ पे जो भी हम टेंस से रिलेटेड बातें सीखेंगे ना, उनमें सबसे आसान यही है कि टेंस पहचाना कैसे जाता है, ठीक है। बस एक छोटी सी बात ध्यान रखनी, वो जो ऊपर लिखी हुई है कि टेंस वर्ब की फॉर्म है। जब भी तुम्हें कभी जरूरत पड़े टेंस पहचानने की, और वो लगभग हर बार जरूरत पड़ेगी, वर्ब पढ़ोगे तब भी जरूरत पड़ेगी, टेंस पढ़ रहे हैं तब तो पड़ेगी ही पड़ेगी, वॉइस नरेशन में भी जरूरत पड़ेगी और कंडीशनल में भी जरूरत पड़ेगी। तो जब भी हमें टेंस पहचानने की कभी जरूरत पड़े तो बस ये छोटी सी बात ध्यान रखना कि टेंस वर्ब की फॉर्म होती है। वर्ब की फॉर्म पहचान लोगे तो टेंस पहचान लोगे, मीनिंग ट्रांसलेशन मत करना, ठीक है। थोड़ी सी मैं मदद तुम्हारी और कर सकता हूँ तो देखो वो भी कर देता हूँ।
हमने पढ़ा कि टेंस वर्ब की फॉर्म होती है जो टाइम के डिफरेंट पॉइंट्स को एक्सप्रेस करती है। वो टाइम के पॉइंट्स होते हैं present, past, future, present, past और फ्यूचर। एक बात। दूसरा, वो जो वर्ब होती है जिसके थ्रू हम इन पॉइंट्स को रेफर करते हैं वो एक एक्शन होती है, एक्टिविटी होती है। उस एक्टिविटी की भी अपनी डिफरेंट स्टेट्स हो सकती हैं जिन्हें हम इंडेफिनिट, कॉन्टिन्यूअस, परफेक्ट और परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस के नाम से जानते हैं। फिर से देखो समझना, ये जो प्रेजेंट, पास्ट, फ्यूचर है ना, ये है टाइम के पॉइंट्स, ठीक है। इंडेफिनिट, कॉन्टिन्यूअस, परफेक्ट और परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस, ये है एक्शन की स्टेट। वो जो वर्ब होती है वो खुद एक एक्शन होती है, तो उसकी भी अपनी चार अलग अलग स्टेट्स हो सकती हैं। अब मान लो चार स्टेट हैं, थ्री पॉइंट्स इन टाइम है, तो फोर थ्री ट्वेल्व टोटल हमारे पास टेंसेज हो जाते हैं। कोई चुका है को तो मिस नहीं कर रहा है? हाँ, कोई बैठा हो उसको लग रहा हो चुका है तो बोले नहीं, ता है थी है तो बोले नहीं, ठीक। तो यहाँ पे फोकस करना, उसको मिस नहीं करना। तो इस तरीके से फोर थ्री ट्वेल्व हमारे पास टोटल टेंसेस हो गए। अब ये जो ब्लॉक्स हैं ना, ये टेंस हैं, लेकिन अभी थोड़ी देर पहले हम कह रहे थे कि टेंस जो होता है वो ब्लॉक नहीं वर्ब की फॉर्म होती है। अब हम कह रहे हैं ये ब्लॉक टेंस है। एक्चुअल में ये जो ब्लॉक्स है ना, ये वर्ब की फॉर्म को ही रिप्रेजेंट कर रहे हैं, ठीक है। कौन सी वर्ब की फॉर्म को ये रिप्रेजेंट कर रहे हैं वो हम देखो यहीं पे लिख देते हैं। सबसे पहला ब्लॉक है हमारा प्रेजेंट इंडेफिनिट का। बेटा प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस की हेल्पिंग वर्ब होता है, प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस की हेल्पिंग वर्ब do या डज। पीछे बैठा पड़ोसी, is M R नहीं कहोगे? नहीं, is M R होती नहीं क्या हेल्पिंग वर्ब? एक काम करना छोटा सा, वर्ब के चक्कर में हम लोगों ने हेल्पिंग वर्ब को थोड़ा डिस्कस नहीं किया, एक रेफरेंस दे देता हूं, उसको पकड़ लेना यहाँ से। हमने एक सेंटेंस लिखा, the man will have been helped. अब जैसे हमने एक पूरा सेंटेंस लिखा the man will have been helped, इसमें अगर हम सब्जेक्ट देखें तो मैन हो गया और वर्ब देखें तो हेल्प्ड हो गया। हेल्प को वर्ब इसलिए कह रहे हैं क्योंकि वो एक्शन है, एक्टिविटी है। हेल्प का मतलब मदद करना होता है ना, तो कोई भी ऐसा वर्ड जिससे किसी एक्टिविटी का पता चले उसे हम वर्ब ही कहते हैं, तो हेल्प वर्ब हो गया। ये जो बचे हुए वर्ड्स रह गए ना, इन्हें हम क्या कहें? हेल्पिंग वर्ब, ऑक्सिलरीज कहते हैं इन्हें, ठीक है।
अब यहाँ पे देखना, ये जो बीन है हेल्पिंग वर्ब, अगर हम इसे मान लो ना लिखें इस सेंटेंस में तो सेंटेंस सही या गलत? सही होगा ना, ठीक है, बस मीनिंग एक्टिव हो जाएगा। अगर हम बीन ना लिखें तो ये एक्टिव मीनिंग है, the man will have helped, तो इसका मतलब मैन किसी की हेल्प कर रहा होगा। लेकिन अगर हम will have been help लिख दें तो किसका इसका मतलब किसी ने मैन की मदद की होगी। तो ये जो बीन हेल्पिंग वर्ब है ना, इसको हम इसलिए लिख रहे हैं क्योंकि हमें ये बताना है कि ये वर्ब एक्टिव फॉर्म में या पैसिव, ठीक है। अब आ जाते हैं हैव पे। हैव जो हेल्पिंग वर्ब है, इसके थ्रू हम ये शो कर रहे हैं कि जो एक्शन जिसके बारे में हम बात कर रहे हैं उसकी स्टेट क्या है, कंप्लीट स्टेट का एक्शन है, परफेक्ट फॉर्म है, तो हेल्पिंग वर्ब have लिख दी। <clears throat> Will ये शो कर रहा है कि ये एक्शन है कौन से टाइम का, ठीक है। Will self probability show करते हैं, प्रोबेबिलिटी जो होती है वो फ्यूचर के इवेंट्स में होती है, तो विल लिख देने से ये पता चल गया कि ये जो इवेंट है फ्यूचर का है। तो जो विल है, हैव है, बीन है, ये हेल्पिंग वर्ब्स हैं। हेल्पिंग वर्ब्स का काम होता है मेन वर्ब के साथ में यूज होकर इन एट्रीब्यूट्स को वर्ब के शो करना। टाइम है, एक्टिव पैसिव है, उसकी स्टेट्स हैं। जैसे हमने कहा ये इंडेफिनिट कॉन्टिन्यूस परफेक्ट और परफेक्ट कॉन्टिन्यूस एक्शन की स्टेट्स हैं। तो इन स्टेट्स को हम वर्ब की फॉर्म के थ्रू या फिर हेल्पिंग वर्ब के थ्रू एक्सप्रेस करते हैं। तो हेल्पिंग वर्ब का काम हो गया स्टेट्स को एक्सप्रेस करना, ठीक है। हेल्पिंग वर्ब का काम हो गया एक्टिव पैसिव फॉर्म को मेंटेन करना। हेल्प का काम हो गया और हेल्पिंग वर्ब का काम हो गया टाइम को रेफर करना। तो अलग अलग हेल्पिंग वर्ब्स के अलग अलग एट्रीब्यूट्स होते हैं, वो अलग अलग एट्रीब्यूट्स को एक्सप्रेस करने के लिए यूज की जाती हैं। तो ये जो हेल्प्ड है हमारी मेन वर्ब हो गई और ये इसकी हेल्पिंग वर्ब हो गई। फिलहाल में वो हेल्पिंग वर्ब्स इंग्लिश में जिनका यूज हम करते हैं मेन वर्ब के साथ लिखकर टेंस एक्सप्रेस करने के लिए, उन्हें हम प्राइमरी हेल्पिंग वर्ब्स या प्राइमरी ऑक्सिलरीज कहते हैं। तो जिन हेल्पिंग वर्ब्स का यूज हम मेन वर्ब के साथ में टेंस एक्सप्रेस करने के लिए कहते हैं उन्हें प्राइमरी ऑक्सिलरीज कहते हैं। और ये फिलहाल में तीन होती हैं, एक बी और उसकी फॉर्म्स, एक डू और उसकी फॉर्म्स और एक हैव और उसकी फॉर्म्स। बी की forms is am are was were been being, do की फॉर्म्स do does did, ठीक है। डन भी होती है लेकिन डन मेन वर्ब होती है, हेल्पिंग वर्ब नहीं होती। हैव की फॉर्म have has had, ठीक है। बी की फॉर्म्स को हम मेन वर्ब के साथ लिखकर तब यूज करते हैं जब हमें कॉन्टिन्यूअस टेंसेस बनाने होते हैं। डू की फॉर्म्स को हम मेन वर्ब के साथ लिखकर तब यूज करते हैं जब हमें इंडेफिनिट टेंसेस फॉर्म करने होते हैं। हैव की फॉर्म्स को मेन वर्ब के साथ लिखकर तब यूज करते हैं जब हमें परफेक्ट टेंसेस फॉर्म करने होते हैं। तो बी do have, फिर से ध्यान देना, बी की forms is am are was were, do की फॉर्म्स do does did और हैव की forms have has had. In helping verbs को हम मेन वर्ब के साथ में टेंस एक्सप्रेस करने के लिए यूज करते हैं। कॉन्टिन्यूअस टेंस होगा तो बी की form helping verb, perfect tense होगा तो हैव की form helping verb, indefinite tense होगा तो डू की फॉर्म हेल्पिंग वर्ब। अब हम देख रहे हैं इसमें परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस बच गया, ठीक है। तो जो परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस होता है ना, एक्चुअल में उसमें दो हेल्पिंग वर्ब यूज करनी पड़ती हैं, एक परफेक्ट बनाने के लिए हैव की फॉर्म और एक कॉन्टिन्यूअस बनाने के लिए बी की फॉर्म। तो जो परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस एक्शंस होते हैं, परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस स्टेट होती है, वहां पे हमें दो हेल्पिंग वर्ब लिखनी पड़ती हैं।
तो ये तीन हेल्पिंग वर्ब्स होती हैं प्राइमरी ऑक्सिलरी जिन्हें हम कहते हैं, इनके थ्रू हम टेंसेस को एक्सप्रेस करते हैं। तो ये जो सबसे पहला हमारा ब्लॉक है ना, ये प्रेजेंट इंडेफिनिट है। इंडेफिनिट टेंस की हेल्पिंग वर्ब do की फॉर्म होती है। चूंकि ये प्रेजेंट इंडेफिनिट है तो डू की फर्स्ट फॉर्म हेल्पिंग वर्ब का काम करेंगे। डू की फर्स्ट फॉर्म दो होती है, डू और डज, ठीक है, इनको हम यूज करेंगे। इनमें डिफरेंस क्या हुआ, do base form, does singular form, ठीक है। हर एक वर्ब की दो फर्स्ट फॉर्म होती हैं, इसकी भी दो हैं, एक डू और एक डज। Do हो गई बेस फॉर्म, डज हो गई सिंगुलर फॉर्म। अब यहाँ पे एक चीज ध्यान देना कि जो हमारी हेल्पिंग वर्ब्स होती हैं do does या डिड जो होती है वो भी इन्हीं की फॉर्म होती है, हालांकि वो सेकंड फॉर्म होती है। इनके साथ में वर्ब्स को हमेशा बेस फॉर्म में लिखा करो, एक बात। दूसरी बात यह ध्यान रखनी कि do does did helping verbs को वैसे तो हम पॉजिटिव सेंटेंस में भी यूज करते हैं जब स्ट्रेस करना हो, I do know you, he does take tea वगैरह वगैरह, ठीक है। अदरवाइज हम उनको अवॉइड करते हैं असर्टिव सेंटेंसेस में, उनको नेगेटिव या इंट्रोगेटिव में ही लिखा जाता है। फिर से समझ लेना जो मैंने कहा, do does और did in helping verbs को हम अफर्मेटिव सेंटेंसेस में तभी यूज करते हैं जब हमें उस एक्शन को स्ट्रेस करना हो। अदरवाइज वो स्पोकन का इशू होता है, कंपटीशन का बहुत बड़ा इशू होता भी नहीं है। अदरवाइज हम do does did helping verbs को यूज करते हैं निगेशन के लिए और इंट्रोगेशन के लिए। अगर हमें क्वेश्चन पूछना है तो हेल्पिंग वर्ब की जरूरत पड़ती है, वहां यूज कर लेते हैं। नेगेटिव सेंटेंस बनाना होता है तो भी हेल्पिंग वर्ब की जरूरत पड़ती है, वहां यूज कर लेते हैं। अफर्मेटिव सेंटेंसेस में इनको यूज नहीं किया जाता, ठीक है, स्ट्रेस करने के लिए यूज किया जाता है, वो ध्यान रखना। अब मान लो कोई सेंटेंस नेगेटिव या इंट्रोगेटिव है तो हम do does के साथ में प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस बना लेंगे, सब्जेक्ट सिंगुलर होगा डज लिखेंगे, अदरवाइज do लिखेंगे। अब मान लो कोई ऐसा सेंटेंस है जो ना तो नेगेटिव है ना इंट्रोगेटिव है, तो do does की जरूरत नहीं पड़ेगी, तो प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस कैसे बनाओगे? अरे हद है, अगर do does नहीं लिखना हो और प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस लिखना हो तो केवल वर्ब की फॉर्म यूज करोगे, कौन सी? First form. दो होती है फर्स्ट फॉर्म, उनमें से एक को सब्जेक्ट के नंबर के अकॉर्डिंग लिखो। भाई दो फर्स्ट फॉर्म होती हैं, सब्जेक्ट के नंबर के अकॉर्डिंग जो सही है वो लिखो। अब पता है ये जो छोटी सी बात है, लेकिन ये हमारे बड़े काम आएगी अगर हम इसको याद रखें कि जब भी किसी सेंटेंस में इसको जगह, बेटा क्या नाम तेरा?
मेरा अजय।
हाँ अजय। अजय एक चीज बताइए, हम चार्ट क्यों बना रहे हैं?
ये आगे काम आएगा।
बहुत मारूंगा समझा, आगे काम आएगा, वही तो मैं पूछ रहा हूँ किस चीज में काम आएगा। मैंने ये तो नहीं पूछा आगे काम आएगा पीछे काम आएगा, मैं ये पूछ रहा हूँ हम ये बना क्यों रहे हैं, किस काम आएगा।
ये सीखने के लिए बना रहे हैं।
अब दौड़ाऊंगा फिर अभी, क्या सीखने के लिए?
टेंस हेल्पिंग और अब सीखने के लिए।
हेल्पिंग वर्ब सीखने के लिए इसे बना रहे हैं। अजय का पड़ोसी, ये चार्ट बेटा क्यों बना रहे हैं?
ये सर हम हेल्पिंग वर्ब को जैसे सर डेफिनेट में, कंटिन्यूस में, वैसे ऐसा
हाँ ऐसे कर लेते हैं, सही है। और
वो पास्ट फ्यूचर में पता चल जाए।
और क्या, पास्ट फ्यूचर में भी पता चल जाए। और पड़ोसी का ये हम चार्ट क्यों बना रहे हैं? हाँ, क्या करने के लिए? रूल्स बनाने के लिए। रूल्स तो मैं पढ़ाता नहीं कभी, मैं तो कभी रूल्स नहीं पढ़ाता। मैं तो आज आज भी शुरुआत नहीं कर रहा हूँ रूल्स से, मैं कभी भी नहीं पढ़ाऊंगा जब तक तुम यहाँ पे पढ़ोगे तीन चार महीने ऐसे ही पढ़ेंगे मौज में। रूल रूल तो मैं कभी नहीं लिखता। तो रूल्स किसे सिखाने, कौन कम वक्त रूल सिखाना चाह रहे हैं तुम्हें? Hundred percent clarity means success, ठीक है। और क्लैरिटी तब आती है जब हमें पता होता है हम क्या कर रहे हैं, क्यों कर रहे हैं। अगर हम वास्तव में एक, देखो एक मिनट के लिए मैं इधर उधर की बात करूंगा, हालांकि वो बात पर्पसफुल है इसीलिए कर रहा हूं, ठीक है। विवेकानंद जी का सबसे विवेकानंद जी का सबसे फेमस कोट बताना, विवेकानंद जी का सबसे फेमस कोट बता दो, क्या कोट उनका सबसे फेमस है?
Take up one idea,
Take up on idea,
make that idea your dream,
make that idea your dream. हो सकता है ये उनका फेमस हो, लेकिन सबसे फेमस मुझे नहीं लगता ये।
live that live that dream.
Stop, वो क्या है?
Rise, awake till that goal is reached.
Awake, arise and stop not till the goal is reached, यही है ना?
Arise, awake,
उठो जागो और जब तक मतलब लक्ष्य की प्राप्ति ना हो जाए तब तक लगे रहो, रुको मत, हार मत मानो। उसमें एक चीज है जो मैं बस जानना चाहता हूं, उन्होंने ये क्यों कहा उठो जागो? जागो से क्या मतलब, सो रहे थे क्या?
हाँ, सो रहे थे सर।
मथुरा बहुत मारता हूं मैं, समझा? कौन सो रहा था? तू सो रहा होगा।
नहीं सर, उस टाइम पर सर जो बोला था कि उन आज़ादी के चक्कर में बोला था सर सर
हाँ, कॉन्शियस होने के लिए। जगने से मतलब आंख खोलना नहीं, मुंह धो लेना, मंजन कर लेना नहीं। जगने से मतलब होश में रहना, मतलब पढ़ भी रहे हो तो क्यों पढ़ रहे हो, कोई पर्पस है पढ़ाई करने का, कोई पर्पस है कि तुमने देखा सारे स्कूल में जाते हैं तो हम भी चले गए, सब पास हो जाने से अगली क्लास में एडमिशन ले लेते हैं, हमने भी ले लिया, सबने फीस जमा करी, हमने भी कर दी, ठीक है, सब कपड़े पहन रहे हैं, हमने भी पहन लिए, कोई पर्पस है क्या इसका? मतलब जागो का मतलब यही था, be conscious of yourself, अपने अपने साथ होने वाली चीजों को खुद को लेकर जानकारी रखो। अब हम चार्ट बना रहे हैं लेकिन हम खो गए, हमें नहीं पता ये हम क्या कर रहे हैं, ठीक है। बस हमने देखा कि हाँ ऐसे लाइन खींची इन्होंने, ऐसे खींची, ये लिखा वो लिखा, हमने भी टेप दिया, but actually we have forgotten. तो जब हम अपने गोल को अपनी आंखों के सामने से हटा देते हैं, जब हमें ये पता ही नहीं रहता कि हम जो काम कर रहे हैं वो कर क्यों रहे हैं, तो फिर उससे रिजल्ट आने की उम्मीदें भी कम हो जाती हैं। लेकिन अगर हमें पता रहे कि हम क्या कर रहे हैं, क्यों कर रहे हैं, तो हम बीच बीच में उसका असेसमेंट करते रहेंगे कि everything is on track, everything is on track, हर एक चीज बराबर चल रही है, लाइन पे है, इधर उधर तो नहीं लाइन छूट गई। लेकिन हम क्या होता है, हमें कुछ पता ही नहीं, बस एडमिशन दिया, पैसे दिए, फीस जमा की और आगे बैठ गए। अब उसके आगे हमें नहीं पता कि हमने ये फीस क्यों जमा कर दी, हमें पढ़ने क्यों आ गए घर बार छोड़ के यहाँ पे, हमने इन्हीं के यहाँ एडमिशन क्यों ले लिया, कहीं और क्यों नहीं चले गए। अगर ये सारी चीज़ें हमारे पास रहें और हमें पता रहे कि हम ये क्यों कर रहे हैं, तो वास्तव में तुम्हें कभी कोई ठग भी ना पाए और तुम कभी फेल भी ना हो। लेकिन हम हो जाते हैं बेहोश बाद में, हमें कुछ पता रहता नहीं हम क्या कर रहे थे, क्यों कर रहे थे, फिर रिजल्ट आता नहीं, क्योंकि जब तुम्हें पता ही नहीं तुम कर क्या रहे थे तो तुम्हें पता ही नहीं रहेगा तुम सही डायरेक्शन में जा रहे हो गलत डायरेक्शन में जा रहे हो। तो अगर हमें ये पता रहे हम क्या कर रहे हैं क्यों कर रहे हैं, तो उससे हमारे काम का असेसमेंट होता रहेगा कि जो हम कर रहे हैं वो वही है जो हमें चाहिए था, कि इधर उधर भटक गया, पता ही नहीं, मौज में खो गए। तो भैया ये चार्ट हम इसलिए बना रहे हैं कि जिससे हमें टेंस पहचानना आ जाए बिना मीनिंग और ट्रांसलेशन के। सो, ये चार्ट जो है ना वो इसीलिए बनाया जा रहा है कि हमें टेंस पहचानने के लिए मीनिंग और ट्रांसलेशन ना करना पड़े, क्योंकि वो मीनिंग और ट्रांसलेशन तुम मानो या ना मानो, आज नहीं मानोगे दो हफ्ते बाद मान जाओगे। वो सबसे बड़ी हमारी कमी है। जो बच्चा मीनिंग और ट्रांसलेशन करना नहीं छोड़ पाता ना, वो इंग्लिश नहीं सीख पाता। तो वो हमें छोड़ना पड़ेगा। उसके लिए अच्छा तरीका यही, ये ये बातें समझो, वो अपने आप छूट जाएगा। किसी भी सेंटेंस में अगर डू या डज लिखा हो या वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लिखी हो तो वो प्रेजेंट इंडेफिनिट होगा। ये बस हमें ध्यान रखना है। अब हमें ता है ती है की जरूरत थोड़ी, ट्रांसलेशन मीनिंग निकालने की जरूरत थोड़ी। अगर सेंटेंस में वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लिखी हुई है, ठीक है, तो वो प्रेजेंट इंडेफिनिट है। Do does लिखा हुआ है तो वो प्रेजेंट इंडेफिनिट है। आगे आते हैं, अब आगे प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस। कॉन्टिन्यूअस टेंस में बी की फॉर्म हेल्पिंग वर्ब होती है। क्योंकि ये प्रेजेंट का कॉन्टिन्यूअस है तो बी की फर्स्ट फॉर्म हेल्पिंग वर्ब का काम करेंगी। बी की फर्स्ट फॉर्म होती है is M R. तो इनमें से किसी एक को सब्जेक्ट के नंबर के अकॉर्डिंग लिखेंगे और मेन वर्ब की आईएनजी फॉर्म लिख देंगे, बन गया प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस टेंस। फिर आ जाते हैं प्रेजेंट परफेक्ट टेंस में। परफेक्ट टेंस की हेल्पिंग वर्ब होती है हैव की फॉर्म। Have की फर्स्ट फॉर्म कितनी होती है? दो, हैज और हैव। इनमें से किसी एक को सब्जेक्ट के नंबर के अकॉर्डिंग लिख के मेन वर्ब की थर्ड फॉर्म बन गया पैसिव। फिर आ गया परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस टेंस। अब देखो परफेक्ट का मतलब है कि हैज और हैव में से तो कोई एक जरूरी आएगा, कॉन्टिन्यूअस का मतलब है वर्ब की आईएनजी फॉर्म भी जरूरी आएगी। लेकिन क्या हम हैज have के साथ में डायरेक्ट वर्ब की आईएनजी फॉर्म लिख सकते हैं? नहीं लिख सकते, एक चीज। दूसरा, कोई भी कॉन्टिन्यूअस या परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस टेंस बिना बी की फॉर्म के बनता भी नहीं। अगर हम कोई भी कॉन्टिन्यूअस या परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस टेंस बनाएंगे तो उसमें वर्ब की आईएनजी फॉर्म से पहले बी की फॉर्म लिखनी पड़ेगी। अगर तुम्हें हैज have के साथ में बी की फॉर्म लिखनी पड़े तो कौन सी लिख पाओगे? थर्ड फॉर्म ही लिख पाओगे। थर्ड फॉर्म बीन होती है। तो ये अगर हमें पता रहे ना कि कौन से टेंस की हेल्पिंग वर्ब या मेन वर्ब की फॉर्म क्या होती है, तो हमारा मीनिंग और ट्रांसलेशन अपने आप छूट जाए, ठीक है। अब आ जाता है नेक्स्ट पे, ये आ गया पास्ट इंडेफिनिट। इंडेफिनिट टेंस में हेल्पिंग वर्ब होती है डू की फॉर्म। चूंकि ये पास्ट का इंडेफिनिट है तो डू की सेकंड फॉर्म हेल्पिंग वर्ब का काम करेगी। डू की सेकंड फॉर्म एक ही होती है, डिड. अच्छा, डिड के साथ वर्ब की कौन सी फॉर्म? फर्स्ट फॉर्म लिखना, ठीक है। डिड जब do does did के साथ में बेस फॉर्म यूज किया करो हमेशा, ठीक है। लेकिन फिर हमने पढ़ा कि डिड का यूज हम तब करेंगे जब सेंटेंस नेगेटिव या इंट्रोगेटिव हो। अगर सेंटेंस पॉजिटिव हो तो डिड का यूज नहीं करना है, तो केवल वर्ब यूज करनी पड़ेगी। कौन सी फॉर्म? Second form. तो इसका मतलब अगर किसी भी सेंटेंस में डिड लिखा हो या वर्ब की सेकंड फॉर्म लिखी हो तो वो प्रेजेंट इंडेफिनिट का होता है। मीनिंग और ट्रांसलेशन की वहां पे भी कोई जरूरत पड़ेगी नहीं। सेकंड फॉर्म लिखी है तो भी पास्ट इंडेफिनिट, did लिखा है तो भी पास्ट इंडेफिनिट, ठीक है। फिर आ गया कॉन्टिन्यूअस। अब ये पास्ट का कॉन्टिन्यूअस है, हमें पता है कॉन्टिन्यूअस टेंस में बी की फॉर्म हेल्पिंग वर्ब होती है। चूंकि ये पास्ट का कॉन्टिन्यूअस है तो बी की सेकंड फॉर्म हेल्पिंग वर्ब का काम करेंगे। बी की सेकंड फॉर्म होती है दो, वॉज या वर। सब्जेक्ट के नंबर के अकॉर्डिंग कोई एक यूज करके फिर मेन वर्ब की आईएनजी फॉर्म लिख देना। फिर आगे पास्ट परफेक्ट पे, परफेक्ट टेंस की हेल्पिंग वर्ब होती है हैव की फॉर्म। चूंकि ये पास्ट का परफेक्ट है तो हैव की सेकंड फॉर्म हेल्पिंग वर्ब का काम करेगी। हैव की सेकंड फॉर्म होती है हैड। फिर उसके बाद में मेन वर्ब की थर्ड फॉर्म आ जाएगी, पास्ट परफेक्ट बन गया। पास्ट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस के लिए हैड बीन के साथ में वर्ब की आईएनजी फॉर्म आ जाएगी, ठीक है। तो ये पास्ट के टेंसेस की फॉर्म्स हो गई। अब आ जाते हैं अपने लास्ट फ्यूचर पे। देखो ये जो फ्यूचर के एक्शंस होते हैं ना, एक्चुअल में प्रोबेबिलिटीज होती हैं, वो हमारी इंटेंशन होती है, वो फैक्ट नहीं होते, ठीक है। वो प्रोबेबिलिटी होती है और इंटेंशंस एक्सप्रेस करने के लिए हमें मॉडल्स यूज करने पड़ते हैं as helping verb. Will shall जो मॉडल्स होते हैं इनका काम होता है फ्यूचर के इवेंट्स को रेफर करना, ठीक है। तो अगर हम फ्यूचर के एक्शंस को रेफर कर रहे हैं तो उसके लिए हमें will shall models का यूज करना पड़ेगा। मेन वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लिख दी तो इंडेफिनिट टेंस बन गया। अच्छा, फ्यूचर कॉन्टिन्यूअस क्या होता है? फ्यूचर का मतलब है विल या शैल में से कोई एक तो लिखना ही पड़ेगा। कॉन्टिन्यूअस का मतलब है वर्ब की आईएनजी फॉर्म लिखनी ही पड़ेगी। लेकिन क्या हम इन दोनों को साथ में लिख सकते हैं? भाई will shall के साथ में वर्ब की आईएनजी फॉर्म लिख दोगे क्या? नहीं लिख पाओगे। क्यों नहीं लिख पाओगे? क्योंकि मॉडल्स के साथ में वर्ब की बेस फॉर्म यूज होती है। वजह यह कि जो मॉडल्स होते हैं उनके साथ हमेशा वर्ब की बेस फॉर्म लिखी जाती है, वो आईएनजी फॉर्म है। अच्छा, दूसरी बात यह भी है कि कोई भी कॉन्टिन्यूअस टेंस बिना बी की फॉर्म के नहीं। कोई भी कॉन्टिन्यूअस या परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस टेंस बनाओगे तो उसके साथ में बी की फॉर्म जरूर लिखनी पड़ेगी। अगर तुम्हें विल और शैल के साथ में बी की फॉर्म लिखनी पड़े तो कौन सी लिखोगे? बी ही लिखोगे, बेस फॉर्म होती है ना बी। तो जब हम फ्यूचर कॉन्टिन्यूअस बनाएंगे तो will be doing, shall be doing, इस तरीके से कुछ लिख देंगे। फिर आगे फ्यूचर परफेक्ट। फ्यूचर का मतलब विल या शैल तो जरूरी लिखोगे, ठीक है। परफेक्ट का मतलब हैव भी जरूर लिखोगे, फिर मेन वर्ब की थर्ड फॉर्म। फिर फ्यूचर परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस आ गया। फ्यूचर का मतलब विल या शैल जरूर लिखोगे, परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस का मतलब have been भी लिखना पड़ेगा, फिर मेन वर्ब की आईएनजी फॉर्म आ गई। तो ये छोटी छोटी बातें हैं कि कौन से टेंस की हेल्पिंग वर्ब क्या होती है, मेन वर्ब क्या होती है, इसे सीख लो एक बार, ठीक है। ज्यादा टाइम लगता भी नहीं है। बी do have तीन ही हेल्पिंग वर्ब है, बी कॉन्टिन्यूअस टेंस में, do indefinite tense में, have perfect tense में यूज होती है, ठीक है। दो तीन छोटी छोटी बेसिक्स हैं, उनको अगर एक बार में समझ लोगे ना तो मीनिंग ट्रांसलेशन छूटता जाएगा, और वो जितना छूटता जाएगा हमारी मतलब इंग्लिश उतनी स्ट्रांग होती जाएगी।
देखो मैं फिर से एक बार समझा देता हूँ। ये सारा चार्ट में जो हमने डिस्कस किया ना, तो हमने ये कहा कि जो वर्ब की फॉर्म्स होती हैं वो टेंस होती हैं। फिर हमें पता कि वर्ब की फॉर्म्स इतनी होती हैं, first form, second form, third form और कॉन्टिन्यूस फॉर्म। अगर किसी सेंटेंस में वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लिखी हो तो वो प्रेजेंट इंडेफिनिट, ठीक है। अगर किसी सेंटेंस में वर्ब की सेकंड फॉर्म लिखी हो तो पास्ट इंडेफिनिट। और वैसे एक चीज तुम्हें और बताऊं, तुम जानते हो या ना जानते हो, सबसे ज्यादा कंफ्यूजन भी इन्हीं दोनों में होता है। यही दो टेंस हैं जो कंफ्यूज भी करते हैं, बाकी सब आसान होते हैं, वो is am are was were से सब पता चल जाता है। तो अगर किसी भी सेंटेंस में वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लिखी हो तो प्रेजेंट इंडेफिनिट, सेकंड फॉर्म लिखी हो पास्ट इंडेफिनिट, थर्ड फॉर्म लिखी हो तो परफेक्ट। अब हैज have के साथ लिखी हो तो प्रेजेंट परफेक्ट, हैड के साथ लिखी हो तो past perfect, will have shall have अपने आप बता देते हैं, ठीक है। वर्ब की आईएनजी फॉर्म लिखी हो तो वो कॉन्टिन्यूअस या परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस, बीन के साथ लिखा है तो परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस और नहीं तो कॉन्टिन्यूअस। ये हो गया। उसके बाद में किसी भी सेंटेंस में अगर डू या डज हेल्पिंग वर्ब लिखी हो तो प्रेजेंट इंडेफिनिट, ठीक है, डिड लिखी हो तो पास्ट इंडेफिनिट। लो बस टेंस पहचान गए, इतनी तो चीजें हमें जाननी होती हैं, ठीक है। Do does helping और किसी भी सेंटेंस में लिखी है तो वो प्रेजेंट इंडेफिनिट है, डिड लिखा है तो वो पास्ट इंडेफिनिट है, ठीक है। फर्स्ट फॉर्म लिखी है तो प्रेजेंट इंडेफिनिट है, सेकंड फॉर्म लिखा है तो पास्ट इंडेफिनिट। तो ये सारी बातें अगर हम एक दो बार में ध्यान रखेंगे, ठीक है, तो हमें टेंस पहचानने के लिए मीनिंग और ट्रांसलेशन नहीं करना पड़ेगा, वो छूट जाएगा, ठीक है। वो जब छूट जाएगा और टेंस पहचानना हमें आ जाएगा, फिर हम ये सीखेंगे कि टेंस सही गलत कैसे पता चलता है। तो हमारा सेकेंड स्टेप इंट्रोड्यूस हुआ, करेक्शन। अब हम अगली छह और सात जितनी भी क्लासेस पढ़ेंगे उनमें बस हमें यही सीखना है कि टेंस को लेकर किस किस टाइप की गलतियां आती हैं हमारे पेपर में, हमें कैसे पता चलता है वो गलत हैं, और हमें कैसे पता चलता है कि हम उन्हें कैसे सही करें। मतलब ठीक है, जो करेक्शन ऑफ टेंसेज है, करेक्शन ऑफ टेंसेज सीख लेंगे, एक छोटा सा बेसिक हमारा ड्रॉप हो रहा है अभी, उसको हम और क्लियर कर लें फिर आगे बढ़ते हैं। अभी हमने थोड़ी देर पहले पढ़ा था कि जो टेंस वर्ब होती है वो एक्चुअल में एक एक्शन होती है और उस एक्शन की डिफरेंट स्टेट्स होती हैं जिनको हम इंडेफिनिट, कॉन्टिन्यूअस, परफेक्ट और परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस के नाम से जानते हैं। तो ये जो चार टर्म है ना, इनको थोड़ा सा और हमें समझने की जरूरत है डेप्थ से। क्या इंडेफिनिट, क्या कॉन्टिन्यूअस, क्या परफेक्ट, क्या परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस।
बेटा ये क्या है? इंडेफिनिट, कॉन्टिन्यूअस, परफेक्ट और परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस क्या होते हैं ये? नहीं नहीं नहीं, उसको बोलने दो।
मैं सर
हाँ,
सर ये टेंसेस की फॉर्म है, इंडेफिनिट फॉर्म है
टेंसेस की फॉर्म में। गुड, शाबाश।
और क्या?
जागो, उठो, जागो, समझे, जागो।
टाइम को बता रहे हैं।
ये टाइम को बता रहे हैं। ये वाला कौन से टाइम को बता रहा है? चुप रहा। ये वाला कौन से टाइम को बता रहा है? पीछे बेटा। बेटा ये क्या है? इंडेफिनिट, कॉन्टिन्यूअस, परफेक्ट और परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस क्या है? अबे क्या है ये?
टाइम को शो कर रहे हैं। वर्ब की फॉर्म।
वर्ब की फॉर्म है। वर्ब की फॉर्म तो फर्स्ट, सेकंड और थर्ड होती है।
सर टेंसेस को बता
टेंसेस को बता रही हैं। मैंने पूछा क्या?
बता टेंस।
हाँ, खीसे क्यों निकाल रहे हो? बात बताओ ना, खीसे क्यों निकाल रहा है? एक तो गलत बोल रहे हो और अपने आप ही हंस रहा है। तुम गलत बताओ मैं हंसूं तो अच्छी बात है, मैं गलत बताऊं तुम हंसो तो भी थोड़ी सी अच्छी बात है, ज्यादा नहीं अच्छी है लेकिन थोड़ी सी अच्छी है। अपने आप ही गलत बोलो, अपने आप ही हंस लो, ये कौन सी बात है? ये एक्शन की स्टेट्स हैं। बराबर सुनना ना, थोड़ी कोशिश कोशिश करना है। अक्सर रहता है बच्चा पूछेगा कि क्या करना है इंग्लिश सीखने के लिए। इंग्लिश सीखने के लिए अच्छा लर्नर बनना है, इंग्लिश सीख जाओगे। अच्छा लर्नर बनने के लिए अच्छा लिसनर बनना है। जो कहा गया वही सुना, और जितना कहा गया उतना ही सुना, ठीक है, कम ज्यादा नहीं सुना। अब पता लगा जो कहा वो सुना ही नहीं किसी ने। तो कहानी पता है क्या, शुरू में थोड़ा सा बराबर रहने की कोशिश करना, बाद में कम ज्यादा हो जाएगा तो भी चलेगा। शुरू का मतलब जब तक वर्ब चैप्टर ना खत्म हो जाए, ठीक है, जब तक हमारा वर्ब चैप्टर नहीं खत्म हो जाएगा ना तब तक बिल्कुल फोकस हंड्रेड परसेंट रखना है, एक एक बात को सुनना, समझना, पकड़ना है, ठीक है। उसके बाद में तो थोड़ा बहुत हिला वाली भी चलती रहेगी। तो ये जो हम लिख रहे हैं ना इंडेफिनिट, कॉन्टिन्यूअस, परफेक्ट और परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस, ये एक्शन की स्टेट्स के नाम है। कोई भी एक्शन जो होता है वो इन चारों में से किसी एक स्टेट में होता है। तो जब हम इंडेफिनिट कहते हैं तो हमारा मतलब होता है एक्शन की स्टेट से कि जिस एक्शन की हम बात करें वो कौन सी स्टेट का है, ठीक है। तो ये स्टेट्स होती हैं। अब हमें कैसे पता चलता है कि कौन सी स्टेट किस एक्शन को असाइन की जाती है? कैसे पता चलता है कि किसी एक्शन को इंडेफिनिट स्टेट में मानना है या परफेक्ट स्टेट में मानना है, ठीक है, वो चीजें हमें सीखनी है। तो देखो अगर हम बेसिकली बात करें, ठीक है, तो हमारे पास आसपास में होने वाले एक्शंस ना दो टाइप के होते हैं। ज्यादातर एक्शंस की मैं बात कर रहा हूँ। ज्यादातर एक्शंस इस टाइप के हमारे पास होते हैं जो टाइम के एक पॉइंट पे स्टार्ट हुए और एक पॉइंट पे जाके खत्म हो गया। मान लो ये इस पॉइंट पे टाइम के स्टार्ट हुआ और इस पॉइंट पे जाके खत्म हो गया, तो ये होते हैं एक्शंस परफेक्ट स्टेट के, ठीक है। ये कंप्लीट स्टेट के एक्शंस होते हैं और इनके लिए हम परफेक्ट टेंसेस का यूज करते हैं। अच्छा, कुछ एक्शंस ऐसे होते हैं जो टाइम के किसी एक पॉइंट पे स्टार्ट हो गए, किसी एक पॉइंट पे खत्म भी होंगे, लेकिन जहां पर खत्म होंगे अभी वहां पर है नहीं।
तो ये होते हैं इनकम्प्लीट स्टेट में। ये जो इनकम्प्लीट स्टेट में एक्शंस होते हैं इनके लिए हमें कौन सा टेंस लिखना पड़ता है? कॉन्टिन्यूअस। इन्हें हम कहते हैं कॉन्टिन्यूअस एक्शंस। अब हम जनरली देखेंगे ना तो हमारे आसपास में ज़्यादातर होने वाले एक्शन इतने टाइप के होते हैं। जैसे मान लो हम लोग इंग्लिश पढ़ रहे हैं तो पाँच बजे बैच स्टार्ट हुआ, सात बजे तक क्लास है, ठीक है। अभी हम लोग सवा छः बजे सवा छः बजे हुए, तो मतलब ये टाइम जो है ना वो इन दोनों के पॉइंट्स के बीच का है, तो ये इनकम्प्लीट है, ठीक है। कोई पर्सन खाना खा रहा है, जैसे उसने खाना खा लिया, काम कंप्लीट हो गया, तो परफेक्ट टेंस, और जब तक काम चल रहा है तब तक कॉन्टिन्यूअस टेंस। तो बेसिकली हमारे आसपास एक्शन दो ही टाइप के होते हैं, या तो किसी एक पॉइंट ऑफ टाइम पे स्टार्ट हुए और दूसरे टाइम ऑफ पॉइंट पे खत्म हो गए। जो शुरू हो गया और खत्म हो गया वो तो <clears throat> complete state का है, उसके लिए परफेक्ट टेंस लिख दो। कुछ एक्शन ऐसे भी होते हैं जो स्टार्ट तो हो गए लेकिन अभी खत्म नहीं हुए, खत्म जरूर होंगे जाके कहीं ना कहीं, कोई ना कोई पॉइंट पे उनका एंड होना फिक्स है, लेकिन जिस पॉइंट पे वो एंड होंगे अभी वहां नहीं है, तो वो इनकम्प्लीट है। इनकम्प्लीट है तो उनके लिए कॉन्टिन्यूअस टेंस यूज होता है। फिर हम देखते हैं कि कुछ एक्शंस हमारे आसपास में ऐसे भी होते हैं जो इन दोनों में से किसी भी टाइप में हम डिस्क्राइब नहीं कर सकते, वो एक्चुअल में ऐसे होते हैं। ऐसे होने का मतलब ये होता है कि वो कहाँ शुरू कहाँ खत्म कुछ पता नहीं होता। नो पॉइंट is definite, ना उनका स्टार्टिंग का पॉइंट डेफिनेट और ना उनका खत्म होने का पॉइंट डेफिनेट, ठीक है। हम ऐसे कह सकते हैं कि ये परमानेंट टाइप के एक्शन होते हैं। अब देखो ये एक्शन डेफिनेट है, ये भी डेफिनेट है, ये यहां शुरू हुआ यहां खत्म हो गया, डिफाइन कर लिया हमने इसे। ये यहां शुरू हुआ यहां खत्म हो जाएगा जाके, ये भी डिफाइन कर लिया। डिफाइन का मतलब समझते हो? डिफाइन वर्ड का मतलब बताना, डिफाइन वर्ड का मीनिंग बता। डिफाइन वर्ब होते हैं ना, डिफाइन करना, तो उसका मतलब क्या होता है? लिमिट करना। डिफाइन करना मतलब किसी चीज की लिमिट बना देना, उसको सीमित कर देना, ठीक है। तो ये दोनों एक्शन है ना डेफिनेट टाइप के एक्शन है, क्योंकि हमें पता ही कहां शुरू कहां खत्म। अच्छा, इस एक्शन का हमें कुछ पता नहीं, इनडेफिनेट हो गया, we can't define it, when it started and when will it end, कहां शुरू हुआ कहां खत्म होगा हमें कुछ नहीं पता, ठीक है। अच्छा, कुछ एक दो और भी ऐसे भी एक्शन होते हैं, मान लो एक पॉइंट पे स्टार्ट हुए दूसरे पॉइंट पे खत्म हो गए, मतलब खत्म क्या हो गया, ये स्टॉप हो गए, ये फिर एक इंटरवल के बाद में चालू हो जाएंगे, फिर एक इंटरवल के बाद में चालू हो जाएंगे, फिर एक इंटरवल के बाद में चालू हो जाएंगे। अब ये यहां शुरू हो रहा है, यहां पे बंद हो रहा है, लेकिन खत्म नहीं हो रहा, कंप्लीट नहीं हो रहा, सस्पेंड हो रहा है एक पर्टिकुलर ड्यूरेशन के लिए, और एक इंटरवल के बाद में फिर वही चालू हो जाएगा, बंद हो जाएगा, फिर चालू हो जाएगा, बंद हो जाएगा, फिर चालू हो जाएगा, बंद हो जाएगा। तो हम इसको भी डिफाइन नहीं कर सकते, ठीक है। यहाँ भी शुरू हो रहा है, यहाँ भी शुरू हो रहा है, यहाँ भी शुरू हो रहा है, यहाँ भी खत्म हो रहा है, यहाँ भी खत्म हो रहा है, यहाँ भी खत्म हो रहा है। तो इस टाइप के एक्शंस जो एक पर्टिकुलर फ्रीक्वेंसी पे एक इंटरवल पे रिपीट होते रहते हैं, ये एक्शंस जो फ्रीक्वेंट होते हैं या एक्शंस जो परमानेंट होते हैं, ये होते हैं इंडेफिनिट। तो जब हम इंडेफिनिट कहते हैं तो हमारा मतलब उन एक्शन से होता है जो ना तो ऐसे हो ना ही ऐसे हो, मतलब ना ही हम उनको कंप्लीट में कैटेगराइज कर पाए और ना ही इनकम्प्लीट में कैटेगराइज कर पाए। अब ऐसे एक्शन या तो परमानेंट होंगे या फ्रीक्वेंट होंगे, ठीक है। तो जब हम इंडेफिनिट कहते हैं तो हमारा मतलब होता है उन एक्शन से जो या तो परमानेंट है या फ्रीक्वेंट है।
तो अगर तुम्हें लगता है कि तुम किसी ऐसे एक्शन के बारे में बात कर रहे हो जो परमानेंटली वैसे ही रहता है या वो फ्रिक्वेंटली होता रहता है, तो उसको इंडेफिनिट मान के इंडेफिनिट टेंसेज में लिखना पड़ेगा, ठीक है। जनरली हमारी हैबिट होती है, रेगुलर एक्शंस होते हैं, फैक्ट्स होते हैं, वो इसी टाइप के होते हैं, ठीक है। तो जो फैक्ट्स होते हैं वो परमानेंट टाइप के होते हैं, ठीक है, या जो हैबिट्स होती हैं, यूजुअल एक्शंस होते हैं, वो फ्रिक्वेंट होते हैं, ठीक है। तो वो हमारे इंडेफिनिट कैटेगरी में चले जाते हैं, ना हम उन्हें कंप्लीट कह पाते हैं ना उन्हें इनकम्प्लीट कह पाते हैं। फिर आते हैं कॉन्टिन्यूअस पे। कॉन्टिन्यूअस तो आसानी है, temporarily temporarily going on actions. Going on का मतलब बताना, हाँ, गोइंग ऑन का मतलब इन प्रोसेस, जो प्रोसेस में। अब एक चीज देखो, बहुत से एक्शन ऐसे हम मतलब फाइंड कर सकते हैं कि जो प्रोसेस में होते हैं, जैसे कि हाँ क्या, हाँ मैं पढ़ा रहा हूँ, ठीक है। एक तो ऐसे ही हो गया, एक मैं कुछ और कहना चाह रहा था, जैसे सन है, सन लगातार बर्न कर रहा है, लगातार बर्न कर रहा है, ठीक है। नदियां हैं फ्लो कर रही हैं, पहाड़ों से निकलकर समुद्र तक जा रही हैं, ठीक है। अर्थ जो है वो रोटेट कर रही है अपनी एक्सिस पे, ये एक्शन प्रोसेस में, लेकिन क्या हम उन्हें कॉन्टिन्यूअस में लिख सकते हैं? क्यों? इसलिए नहीं लिख सकते क्योंकि वो टेम्पररी नहीं है। तो इस वर्ड पे भी ध्यान देना, वो गोइंग ऑन के अलावा केवल उसी पे फोकस मत कर लेना, इसका भी ध्यान देना। जो कॉन्टिन्यूअस एक्शंस होते हैं ना वो टेम्पररी इवेंट्स होते हैं। बात तुम समझ पाए या नहीं, फिर से मैं देखो एक बार बता देता हूँ। कॉन्टिन्यूअस एक्शंस वो होते हैं जो टाइम के एक पर्टिकुलर पॉइंट पे शुरू हुए और एक पर्टिकुलर पॉइंट पे खत्म होंगे। ना वो इस पॉइंट से पहले चल रहे थे और ना वो इस पॉइंट के बाद चलते रहेंगे, ठीक है। तो ये टेम्पररी एक्शन होता है, मतलब एक फिक्स ड्यूरेशन होती है, उसमें इसको खत्म ही होना होता है। वो ड्यूरेशन एक दिन की है, एक साल की है, दस हजार साल की, उससे मतलब नहीं है, लेकिन वो है खत्म होना, ठीक है। तो ये जो एक्शन होते हैं ना, इनको हम कॉन्टिन्यूअस टेंस में लिखते हैं। अब मान लो कोई ऐसा एक्शन है जो हमेशा ही होता रहता है, कहाँ खत्म होगा कुछ पता ही नहीं, आप क्या कर लोगे उसका, ठीक है। तो वो इंडेफिनिट टेंस में चला जाएगा। तो इस तरीके के एक्शन जो परमानेंटली गोइंग ऑन होते हैं, जो मतलब टेम्परली गोइंग ऑन है वो तो कॉन्टिन्यूअस टेंस में, जो परमानेंटली गोइंग ऑन है वो इंडेफिनिट टेंस में चले जाते हैं। एक सेंटेंस देखो, मैंने लिखा I teach tenses, I am teaching tenses.
इन दोनों में से कौन सा सही सेंटेंस है? मान लो ये बात मैं ही कह रहा हूं, मैं ही कह रहा हूं अपने बारे में ये बात, तो कौन सा सही है? दोनों सही है। बस डिफरेंस ये है कि जब मैं I teach tenses कहूंगा तो मेरा रेफरेंस होगा फैक्ट से, ना कि किसी टेम्पररी एक्शन से। भाई अगर मैं इंग्लिश पढ़ाता हूँ तो टेंस भी पढ़ाऊंगा, कंडीशन भी पढ़ाऊंगा, नॉन फाइनाइट वर्ब्स भी पढ़ाऊंगा, कंजंक्शन भी पढ़ाऊंगा, तो that is a fact. तो ये फैक्ट हो गया, इंडेफिनिट टेंस में लिखो। लेकिन अगर मान लो मैं टेम्पररी इवेंट को रेफर करूं तो ऐसे लिखना पड़ेगा। तो ये भी सही है, ये भी सही है, लेकिन इनका जो इंपैक्ट है ना, हमें वो समझना कि अगर कोई ये कहेगा ये कहेगा तो दोनों बारे में डिफरेंस क्या होगा। देखो अगर मैं I am teaching tenses लिख रहा हूँ, ठीक है, तो जैसे आज हमारा हो गया थर्टीन्थ है ना, तो थर्टीन्थ टू ये मान लो तुम्हारा फ्राइडे अगला आएगा ट्वेंटी फर्स्ट को, ठीक है, ट्वेंटी एट ट्वेंटी फर्स्ट तक ये टेंस चलता जाएगा तुम्हारा। तो thirteen to twenty first December two thousand eighteen, ठीक है, इस ड्यूरेशन में five P M to seven P M मैं ये काम कर रहा हूँ, तो ये कॉन्टिन्यूअस टेंस है। तो कॉन्टिन्यूअस टेंस होता है ना और परफेक्ट टेंस होता है, उनको जो हम डेफिनेट कहते हैं उसकी वजह यही होती है। देखो डेफिनेट हो गया ना, कहाँ शुरू कहाँ खत्म, ठीक है। तो एक पर्टिकुलर ड्यूरेशन ये उतने भर के लिए वैलिड है, तो हम इसे कहेंगे कॉन्टिन्यू, इसको कहेंगे टेम्पररी और कॉन्टिन्यूअस टेंस में लिखेंगे। अच्छा ये फैक्ट है, जो फैक्ट है वो तो परमानेंट ही होता है, हर समय वैलिड है, ठीक है, तो उसको हमने इंडेफिनिट टेंस में लिख दिया। तो अगर फैक्ट स्टेट कर रहे हो तो इंडेफिनिट टेंस यूज करो, कोई टेम्पररी एक्शन जो पर्टिकुलर ड्यूरेशन के लिए वैलिड है ना उसके बाद ना उससे पहले, तो वो कॉन्टिन्यूअस टेंस में लिखो। अब सपोज कोई पर्सन है फिफ्टींथ को, फिफ्टीन दिसंबर को, पंद्रह दिसंबर को मैं उससे बात कर रहा हूं शाम को छह बजे, और मुझे इन दोनों में से किसी, मतलब इन दोनों एक्शंस को रिपोर्ट करना है, तो मैं कौन से स्टेटमेंट को उस समय रिपोर्ट कर पाऊंगा? दोनों को ही। भैया तुम बात समझ नहीं रहे, जो फैक्ट होता है उसको तो कभी भी रिपोर्ट करो भाई, फैक्ट को लेके तो कोई बाउंडेशन नहीं होती ना, तो उसको तो कभी भी बोलो, छुट्टी के दिन बोलो, सुबह बोलो, शाम को बोलो, खाते बोलो, नहाते बोलो। तो I teach tenses तो हर टाइम सही है, लेकिन चूंकि उस समय ये वाला एक्शन भी प्रोसेस में होगा तो हम इसे भी रिपोर्ट कर लेंगे लगे हाथ। लेकिन यही मान लो हम बात कर रहे हैं पंद्रह तारीख को किसी से आठ बजे शाम को, अब मैं कौन सा एक्शन रिपोर्ट कर लूंगा? अब तो केवल फर्स्ट ही कर पाऊंगा, सेकंड नहीं कर पाऊंगा, क्योंकि वो उतनी ड्यूरेशन में वैलिड नहीं है। तो जो कॉन्टिन्यूअस टेंस और इंडेफिनिट टेंस है ना, इनका बेसिक डिफरेंस ये होता है कि इंडेफिनिट टेंस एक ऐसा एक्शन होता है जो कि फैक्ट होता है या फ्रीक्वेंट होता है, ठीक है। लेकिन जो कॉन्टिन्यूअस टेंसेस होते हैं वो ऐसे एक्शंस को रेफर करते हैं जो एक पर्टिकुलर टाइम लिमिट या पर्टिकुलर टाइम ड्यूरेशन में ही वैलिड होते हैं, ना वो उसके बाद वैलिड रहते हैं ना वो उससे पहले वैलिड होते हैं। तो उस बीच में अगर उन्हें रिपोर्ट करोगे तो वो कॉन्टिन्यूअस टेंस में आ जाएंगे, अदरवाइज फिर नहीं कर पाओगे। एक एग्जांपल देखो, हमने एक सेंटेंस लिखा, he Watched a movie yesterday, he watched a movie yesterday. बस ये बता दो सही है गलत? सही है, चलो बढ़िया। मैं इस सेंटेंस को थोड़ा सा चेंज कर देता हूं, ऐसा लिख देता हूं, he watched a movie at this time yesterday, he watched a movie at this time yesterday. अब देखो यहाँ पे एक चीज समझना, ये मान लो यस्टरडे हो गया, ये यस्टरडे हो गया, ये एक पर्टिकुलर पॉइंट हो गया, तो एक्शन डेफिनेट या नहीं? डेफिनेट हो गया। बात सुनो मैं जो कह रहा हूं, कोई भी ऐसा एक्शन जो एक पर्टिकुलर ड्यूरेशन या एक पर्टिकुलर पॉइंट के लिए वैलिड है, ठीक है, तो वो टेम्पररी होता है। टेम्पररी होता है तो उसको कॉन्टिन्यूअस टेंस में लिखना पड़ता है, वॉज वॉचिंग। अब अगर हम एट this time ना लिखें तो वो सही है, एट this time लिख दोगे तो इसका मतलब you are referring to some particular point in time, ठीक है, तो वो टेम्पररी हो गया, कॉन्टिन्यूअस टेंस में जाएगा। मतलब हम ये नहीं कह रहे कि वो इससे पहले मूवी देख रहा था या नहीं देख रहा था, हमें पहले और बाद को नहीं रेफर करना, हमें रेफर करना केवल उसी पॉइंट को या उसी ड्यूरेशन को। तो अगर कोई एक्शन किसी एक पर्टिकुलर ड्यूरेशन या एक पर्टिकुलर पॉइंट के लिए वैलिड है तो वो टेम्पररी होता है, कॉन्टिन्यूअस टेंस में लिखा करो, अदरवाइज तो अपना जैसा ले जाओ। तो अगर हम एट this time ना लिखें तो वो सही है, एट this time लिख दोगे तो फिर वो गलत हो जाएगा, कॉन्टिन्यूअस टेंस में लिखना पड़ जाएगा। <clears throat> तो ये छोटी छोटी बातें ध्यान देना कि कॉन्टिन्यूअस टेंस हम तब यूज करते हैं जब हमें किसी ऐसे एक्शन को रेफर करना हो जो एक पर्टिकुलर पॉइंट है, ड्यूरेशन के लिए वैलिड है, ना उससे पहले वैलिड था ना उसके बाद वैलिड था। परफेक्ट पे आ जाते हैं। परफेक्ट स्टेट देखो नाम से पता चल जाता है, कंप्लीट और डन एक्शंस। ऐसे एक्शंस जो या तो कंप्लीट हैं या जिन्हें कंप्लीट कर दिया गया, वो हम लिखते हैं परफेक्ट टेंसेस में। You have broken the chair, ठीक है, we have completed tense, ऐसे ऐसे। फिर आ जाते हैं परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस पे। परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस देखो, actions going on from some point और duration of time. Perfect continuous state उन एक्शंस में होती है जो होते तो इनकम्प्लीट हैं, गोइंग ऑन का मतलब प्रोसेस में, जो होते तो इनकम्प्लीट हैं, ठीक है, लेकिन उनमें कोई पॉइंट या ड्यूरेशन ऑफ टाइम मेंशन कर रखा होता है। पॉइंट वो जहां से काम स्टार्ट हुआ होता है, ड्यूरेशन वो जितना वो हो चुका होता है। तो अगर कभी हम किसी इनकम्प्लीट एक्शन की पॉइंट या ड्यूरेशन ऑफ टाइम उसके साथ मेंशन कर दें तो फिर वो हमें परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस टेंस में लिखना पड़ता है, ठीक है। अब ये जो हमने लिखा है ना, इसके बेसिस पर हम ये इन्फर कर सकते हैं कि परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस टेंस जो होता है वो एक्शन की सिंगल स्टेट ना होकर एक डुअल स्टेट होती है, ठीक है। डुअल स्टेट होती है, उसमें कंप्लीशन भी होता है, इनकम्प्लीशन भी होता है, दोनों साथ ही में होते हैं, तभी हमें परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस टेंस लिखना पड़ता है, ठीक है।
ये कंप्लीशन या इनकम्प्लीशन हमें पता तभी चल पाता है जब हम पॉइंट या ड्यूरेशन लिखें। अगर हम पॉइंट और ड्यूरेशन ना लिखें तो उसका हमें रेफरेंस नहीं मिल पाता, फिर हमें केवल कॉन्टिन्यूअस टेंस ही लिखने पड़ते हैं। इसको एक एग्जाम्पल से समझते हैं। मैंने कहा I am waiting for the bus, सही है गलत? सही है। ऐसा तो है नहीं कि मैं जिंदगी भर से इंतजार कर रहा हूँ और जिंदगी भर करता रहूंगा, ठीक है। ऐसा तो है नहीं कि ये काम जो है वो किसी एक पर्टिकुलर पॉइंट पे नहीं स्टार्ट हुआ होगा, हमेशा से ही हो रहा है, कोई परमानेंट है। भाई एक किसी टाइम पे मैंने वेट करना शुरू किया होगा और वेट कर रहा हूँ, या तो बस आ जाएगी तो वेट खत्म हो जाएगा, नहीं तो मैं ऊब जाऊंगा तो चला जाऊंगा, ठीक है। तो ऐसा तो है नहीं कि बस आएगी नहीं तो मैं जिंदगी भर यहीं बैठा रहूंगा। तो ये एक टेम्पररी एक्शन है जो टाइम के एक पर्टिकुलर पॉइंट पे शुरू हुआ और एक पर्टिकुलर पॉइंट पे जाके खत्म भी हो जाएगा। तो हमने इसको कॉन्टिन्यूअस टेंस में लिख दिया। अब मैं इसको थोड़ा सा आगे बढ़ाता हूँ और ऐसे लिख देता हूँ सिंस थ्री पी एम, ठीक है। I am waiting for the bus since three P M. अब हमने क्या किया, उस काम के शुरू होने के पॉइंट को ही लिख दिया कि वो काम शुरू कब हुआ, तीन बजे शुरू हुआ। सिंस जो होता है ना वो बिगिनिंग के पॉइंट को रेफर करता है जहां से कोई काम स्टार्ट हुआ होता है, ठीक है। तो ये जो काम हो रहा है वो कहां से शुरू हुआ ये हमने लिख दिया। अच्छा, अभी मैंने थोड़ी देर पहले कहा था कि जब हम टाइम को एक्सप्रेस करते हैं, ठीक है, तो टाइम को एक्सप्रेस करने के हमारे पास दो तरीके होते हैं। टाइम एक्सप्रेशन दो तरीके से हो सकता है, या तो आप टाइम को एक्सप्रेस कर दो पॉइंट्स में, हाँ, या ड्यूरेशन में। टाइम एक्सप्रेशन हम दो तरीके से टाइम को एक्सप्रेस करते हैं, या तो पॉइंट में, जैसे हमने थ्री पी एम लिख दिया तो ये पॉइंट हो गया, और थ्री आवर्स लिख देंगे तो ये ड्यूरेशन हो गया। एक बात ये कि टाइम को दो तरीके से एक्सप्रेस किया जाता है, तो पॉइंट्स में, ड्यूरेशन में। पॉइंट क्या होता है वो सबको ही पता है, ड्यूरेशन पॉइंट्स के बीच का इंटरवल होती है। अब एक दूसरी चीज समझना कि जब हम कभी किसी टाइम को रेफरेंस देते हैं सेंटेंस में, मतलब जब हम टाइम का रेफर करते हैं प्रेजेंट पास्ट फ्यूचर, तो वो रेफरेंस कभी भी सिंगल नहीं हो सकता। वहां पे रेफरेंस भी हमेशा दो होते हैं। एक तो वो टाइम होता है जो हमने सेंटेंस में लिख दिया होता है, बोल दिया होता है, जैसे वो लिख दिया थ्री पी एम, जिससे हम एक्शन को अपने रिलेट कर देते हैं। जैसे हमारा जो एक्शन है ना वेटिंग वाला, इस एक्शन को हमने इस टाइम से रिलेट कर दिया। तो एक तो वो टाइम होता है जिसको हम सेंटेंस में लिख या बोल देते हैं, जिससे अपने एक्शन को रिलेट कर लेते हैं। एक और भी टाइम होता है, एक वो टाइम होता है जब हम उसके बारे में किसी को बता रहे होते हैं, रिपोर्ट कर रहे होते हैं। रिपोर्ट का मतलब जब हम उसके बारे में किसी को जानकारी दे रहे होते हैं, उसके बारे में बता रहे होते हैं। इन दोनों पॉइंट्स को ही रिलेट करके, इन दोनों रेफरेंस को रिलेट करके ही हम जान पाते हैं कि वो लिखा गया टाइम प्रेजेंट है, पास्ट है, फ्यूचर। अगर हम ऐसा ना करें तो कोई भी ये नहीं बता सकता कि वो प्रेजेंट है, पास्ट है, फ्यूचर है। एक बड़े कॉमन से एग्जांपल से तुम्हें बात में समझा देता हूँ। दो हज़ार अठारह बच्चे क्या है, प्रेजेंट, पास्ट है, फ्यूचर।
चुप रहो। हाँ, प्रेजेंट है। दो हज़ार अठारह जो ईयर है वो प्रेजेंट है। ऐसा कब है? जब हम आज दो हज़ार अठारह में इसे रेफर कर रहे हैं, या अगर हम दो हज़ार सत्रह में करते तो भी होता, या जब दो हज़ार उन्नीस में करेंगे तब भी होगा। भाई दो हज़ार अठारह को हम प्रेजेंट मान रहे हैं, ऐसा तो तभी है ना जब हम इसके बाद दो हज़ार अठारह में करें। अगर हम दो हज़ार सत्रह में किसी से ये बात पूछते हैं तो वो क्या कहता? फ्यूचर। और अगर हम किसी से दो हज़ार उन्नीस में बात पूछें तो वो क्या कहेगा? आई बात समझे। तो ये जो दो हज़ार अठारह है ना, ना तो ये प्रेजेंट है, ना ये पास्ट है, ना ये फ्यूचर है। ये डिपेंड करता है कि तुम इसकी बात कहां से कर रहे हो। अगर हम दो हज़ार अठारह को दो हज़ार अठारह में ही रेफर करें तो ये प्रेजेंट है, दो हज़ार सत्रह में रेफर करें तो ये पास्ट है, और दो हज़ार उन्नीस में जाके इसकी बात करें तो ये फ्यूचर है। तो ये जो प्रेजेंट, पास्ट, फ्यूचर, ये जो तीनों वर्ड्स है ना, ये एब्सोल्यूट नहीं है, ये रिलेटिव है, ठीक है। ये डिपेंड करता है कि कौन कह रहा है, कब कह रहा है। कौन कह रहा है वो भी नहीं, कब कह रहा है। देखो, जब ये बात तुम्हारे समझ में आ जाएगी, टाइम को हम जब भी रेफर करते हैं तो वहाँ पे हमेशा दो रेफरेंस होते हैं, एक वो जो हमने लिख दिया बोल दिया होता है, और एक वो जब हम उसके बारे में किसी को बता रहे होते हैं। उन्हीं दोनों को कंपेयर करके हम ये जान पाते हैं कि वो जो टाइम हमने लिखा बोला है वो प्रेजेंट है, पास्ट है या फ्यूचर। अदरवाइज कोई भी नहीं बता सकता कि प्रेजेंट, पास्ट, फ्यूचर क्या है, क्योंकि वो रिलेटिव टर्म्स होते हैं, वो कंपेरेटिव होते हैं। वो जो कह रहा होता है उसके रिलेशन में प्रेजेंट, पास्ट, फ्यूचर होता है। अगर मैं आज दो हज़ार अठारह में कह रहा हूँ तो मेरे लिए प्रेजेंट है, लेकिन अगर दो हज़ार उन्नीस में कोई मेरा वीडियो देखेगा तो वो दो हज़ार अठारह को पास्ट मानेगा। भाई आज मैं पढ़ा रहा हूँ दो हज़ार अठारह में तो मैं इसको प्रेजेंट कहूँगा, लेकिन अगर कोई दो हज़ार उन्नीस में वीडियो देखेगा तो उसके लिए पास्ट हो गया होगा, क्योंकि वो टाइम में आ गया हमसे। तो ये कंपेरेटिव और रिलेटिव होते हैं, प्रेजेंट, पास्ट, फ्यूचर जो होते हैं वो रिलेटिव होते हैं, ठीक है। ये बात हमें क्यों समझनी पड़ती है, ठीक है। ये जो कॉन्सेप्ट है ना, ये इसके लिए, जैसे हमने लिखा I am waiting for the bus since three P M, तो थ्री पी एम वो पॉइंट हो गया जहां से काम शुरू हुआ। लेकिन एक चीज सोचो, जहां से काम शुरू हुआ वो तो चलो हमें पता चल गया, लेकिन किसी समय ये बता भी तो रहा होगा किसी को, ठीक है। अब मैंने कह दिया कि मैं तीन बजे से इंतजार कर रहा हूँ, ठीक है, तो कोई एक टाइम होगा जब मैं इस बात को कह भी रहा हूँ, कब कह रहा हूँ, तीन बजे, उससे पहले या उसके बाद? बाद ही में कह पाऊंगा, पहले तो कहना यहाँ पे पॉसिबल नहीं। तो अभी अगर हम अपनी बात सच मान लें तो हम साढ़े छः बजे, चलो मैं सात लिख देता हूँ, सात बजे मैं एक बात कह रहा हूँ कि मैं तीन बजे से इंतजार कर रहा हूँ, तो ये वो पॉइंट हो गया जहां से काम शुरू हुआ रिलेट करने का, और ये वो पॉइंट हो गया जहां पे इस इवेंट को रिपोर्ट किया जा रहा है, किसी को बताया जा रहा है। तो इन चार घंटों के लिए ये काम हो चुका है, डन है, अभी प्रोसेस में ही है, जब तक बस नहीं आती है, जब तक मैं ऊब नहीं जाता तब तक ये काम चलेगा, तो ये कॉन्टिन्यूअस है। अब हम देख रहे हैं कि एक्चुअल में ये एक्शन जो है ना वो है इनकम्प्लीट कैटेगरी का, क्योंकि अब ये थोड़े समय तक और प्रोसेस में रहेगा, लेकिन इसमें एक पार्शियल कंप्लीशन भी है।
Partial completion, total completion नहीं है, ये एक पार्ट कंप्लीट हुआ है, टोटल एक्शन कंप्लीट नहीं हुआ। अब हमें एक ऐसा टेंस लिखना पड़ेगा जो इस पार्शियल कंप्लीशन को, फोर आवर्स का जो कंप्लीशन है और ये जो फर्दर इनकम्प्लीशन है, दोनों को एक साथ एक्सप्रेस कर दे। परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस टेंस से काम करते हैं। तो परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस टेंसेस जो होते हैं उनका काम होता है उन इनकम्प्लीट एक्शंस को रेफर करना जिन्होंने एक पार्शियल कंप्लीशन भी अचीव कर लिया, ठीक है। तो ये जो हमने I am waiting लिखा ना, इसको परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस बनाओगे तो वही have been लिखना पड़ जाएगा, तो ये हो जाएगा I have been waiting. अच्छा, ये जो पार्शियल कंप्लीशन होता है ना, उसका पता तभी चल पाता है जब या तो हम वो पॉइंट लिख दें या हम वो ड्यूरेशन लिख दें, ठीक है। क्योंकि जब पॉइंट और ड्यूरेशन लिखोगे तभी तो रिलेट कर पाओगे उसको कितना टाइम हुआ, अगर लिखोगे नहीं तो पता नहीं चल पाएगा। अब मान लो मैं ये लिखूं नहीं थ्री पी एम, तो तुम्हें कैसे पता लगेगा कितना टाइम हुआ कितना नहीं हुआ, तो उस कंप्लीशन का रेफरेंस तो मिलेगा नहीं। होता क्या है कि हम पॉइंट लिखे हैं ड्यूरेशन लिखे, इससे फर्क कोई नहीं पड़ता, ठीक है। मान लो अगर मैं सात बजे किसी से ये कहूँ कि मैं तीन बजे से इंतजार कर रहा हूँ, तो इसका मतलब इंतजार करते हुए कितना टाइम हो गया, फोर आवर्स। अगर मैं किसी से सात बजे ये कहूँ कि मैं फोर आवर्स से इंतजार कर रहा हूँ, तो इसका मतलब कितने बजे से इंतजार शुरू किया होगा। तो ये एक ही बात है, बस कहने का तरीका दूसरा है। हम कान इधर से पकड़ें उधर से पकड़ें, अल्टीमेटली हम कान ही पकड़ रहे हैं अपना, ठीक है। हम पॉइंट लिख देंगे तो ड्यूरेशन अंडरस्टूड हो जाएगी, ड्यूरेशन लिख देंगे तो पॉइंट अंडरस्टूड हो जाएगा, ठीक है। तो पॉइंट लिखो या ड्यूरेशन लिखो, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, बस लिख दो, चाहे पॉइंट लिख दो चाहे ड्यूरेशन लिख दो। तो अगर हम कभी किसी इनकम्प्लीट एक्शन का पॉइंट या ड्यूरेशन ऑफ टाइम उसके साथ में लिख देंगे तो उसमें एक पार्शियल कंप्लीशन और इनकम्प्लीशन दोनों होंगे। तो हमें एक ऐसा टेंस लिखना पड़ेगा जो एक्शन के उन दोनों स्टेट को एक साथ में एक्सप्रेस कर दे। परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस टेंस से काम करते हैं। फिर से एक बार बता देता हूँ, जागे हुए हो क्या? ट्रैक पे हैं कि हम ट्रैक छोड़ा है कहीं? ट्रैक पे ही हैं अभी, ठीक है। देखो इंग्लिश पढ़ने के पता क्या तरीके होते हैं। एक तो इंग्लिश ऐसे पढ़ी जाती है कि हमने कल क्या पढ़ा छोड़ो, कल क्या पढ़ेंगे छोड़ो, आज का आज रट लो। एक तरीका ये होता है कि ऐसे नहीं होगा, जो हमने कल पढ़ा था उसकी आज जरूरत पड़ेगी, आज पढ़ेंगे उसकी कल जरूरत पड़ेगी, कल पढ़ेंगे उसकी परसों जरूरत पड़ेगी। मैं ऐसे पढ़ाता हूँ। तो ये जो हम आज टाइम दे रहे हैं ना, ये हमें कल कल जो सीखेंगे वो परसों, परसों सीखेंगे, मतलब इस तरीके से क्यूमुलेटिव होता जाएगा, धीरे धीरे पूरी नॉलेज हमारी एक साथ आगे इकट्ठी हो जाएगी और एक बढ़िया से सुंदर पिक्चर लास्ट में बन जाएगी। जब हम सिलेबस खत्म करेंगे तब अगर तुम मेहनत करते रहोगे ईमानदारी से, जैसे मैं करूंगा, तो हरामखोरी दोगे तो रह जाना, ठीक है। ऐसा नहीं होता ना सबकी पिक्चर पूरी बनती है, सबकी थोड़ी बनती है, बहुत मौज भी लेने आते हैं तो उन, उनके जगह नहीं होते हैं। तो जो जगह होता है ना उसकी पिक्चर लास्ट में बनेगी बड़ी अल्टीमेट, वो धीरे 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 सारे पार्ट हम इकट्ठे कर लेंगे और एक बढ़िया पिक्चर बनेगी। अच्छा, कई बार क्या होता है कि हमें पिक्चर से मतलब ही नहीं होता, हम बस पार्ट्स इकट्ठे करने में लगे रहते हैं और फिर वो हमारी जिगसॉ पजल बन जाती है, वो कभी हमसे जुड़ती नहीं।
तो इतनी देर में तो बच्चा हल्ला काट देता है। मैंने कल तुमसे क्या कहा था, कल कल कहा था परसों, कि मैं यहाँ का फेल टीचर हूँ। आ बच्चा इतनी मेरी शिकायत करता था जाके वहाँ पे, अरे उन्होंने कह दिया कान पे मार देंगे, उन्होंने पता नहीं क्या पढ़ाया, कुछ पकड़ में नहीं आया। असल में उसे अच्छा क्या लगता था, उसको ये लगता था कि भैया हम आए क्लास में बैठे, तुरंत हमें एक क्वेश्चन बताओ और उसका आंसर बताओ जो पेपर में आया हो, हम याद करेंगे जाके। मैं घंटे ऐसे निकाल देता हूँ, एक भी क्वेश्चन अभी डिस्कस नहीं किया, एक भी क्वेश्चन नहीं समझाया, कोई मतलब नंबर लाने जाने वाली बात नहीं हुई, लेकिन फिर भी तुम सुन रहे हो तो ये अच्छी बात है। तो तुम्हारे जैसे बच्चों की वजह से मैं डट गया। मूर्ख मेरे यहाँ जो आ जाता है उसकी चटनी बन जाती है, फिर वो परेशान होता है बाद में, ठीक है। तो मैं डेमो क्लास से इसलिए पूरा खुल जाता हूँ कि भैया खूब सोच समझ के फिर आना। बहुत सोच समझ के आओगे ना, क्योंकि मैं तो बदलूंगा नहीं, मैं ऐसे रहूंगा। अगर तुम सोच समझ के आओगे ना तो ईमानदारी करो, अब अपने साथ बरतोगे, मेहनत करोगे तो रिजल्ट आ जाएगा। कहीं तुम ये सोच के आओ मेरे पास कोई जादू की छड़ी है, मैं तुम्हारे छुआ दूंगा और तुम्हारे नंबर आ जाएंगे, तो ऐसा नहीं है मेरे पास। मैं बहुत खींच के पढ़ाने वाला और बहुत मतलब मेहनत से पढ़ाने वाला हूँ। जो बच्चे मेरे साथ उतनी मेहनत करते हैं वो अच्छा रिजल्ट लेके जाते हैं, उसमें मेरा कोई रोल नहीं होता, वो उनका ही अपना क्रेडिट होता है। हरामखोरी देते हैं, वो भुगत के जाते हैं। तो <clears throat> खैर मुझे तो पता ही था कि मैं सही करता हूँ या गलत करता हूँ। वो इतनी शिकायत करते थे ससुरे, इतनी शिकायत करते थे कि मेरे को छोड़ना ही पड़ गया। मैंने कहा भैया ये मेरे से पढ़ नहीं पाएंगे और इन बंदरों को मैं खुश कर नहीं पाऊंगा, इन्हें जो चाहिए वो मेरे से होगा नहीं। ठीक है, टीचर थोड़ा मौज भी कर ले अलग बात है, लेकिन फिर एक रोल होता है, एक मतलब एक लाइन होती है, टीचर को उसके परे नहीं जाना चाहिए। तुमने कहता ही हर एक नीति और नियम कानून और मर्यादा तोड़ के रख दी, ठीक है, तो ऐसा नहीं होता ना। तो फिर मैंने अपना पढ़ाना शुरू कर दिया, मैंने अपनी ऐसी तैसी करा, जिसको मेरा समझ में आया वो पढ़ने आ जाए, ठीक है, बहुत अच्छा, सुपर, ठीक है। तो कहानी क्या है कि मैं उनके लिए तब भी फेल था, आज भी फेल हूँ, कल भी रहूंगा, क्योंकि वो मेरे लेवल तक आना नहीं चाहेंगे, मुझे अपने लेवल तक गिराना चाहेंगे, ठीक है। बहुत सा बच्चा होता है वो ये थोड़ी चाहता है कि हम टीचर के लेवल तक जाएं उठ के, वो चाहता है टीचर हमारे लेवल तक गिर जाए। यही यही ऐसा ही है। टीचर नमूने देखो, वर्ब की नाउन से शादी हो गई। अबे घोंचू तू क्या कह रहा है ये बच्चे से, ये क्या तेरा बच्चा सीखेगा, क्या तू सीखेगा, बदतमीजी शुरू कर दी पढ़ाने, तुम टेंस और वर्ब आए वहां पे शादी और बिरादरी कहां से आ गई। लेकिन उसको काम की बातें करनी नहीं है। कल एक बच्चा मेरे से पूछ रहा था इसी क्लास में, वो बैठा <laughs> ठीक है, ये पूछ रहा कि वोकैब इंपॉर्टेंट होती है ग्रामर। अब वास्तव में मैं क्या आंसर दूं, कोई आंसर बनता थोड़ी इसका, इसका कोई आंसर ही नहीं बनता। समझाया था कल तुम दोनों को, ये बैलेंस है, बैलेंस है। वोकैब अच्छी है, ग्रामर अच्छी नहीं है, ठीक है, तो लैंग्वेज में तुम्हें नंबर तो आते नहीं देखो, ठीक है। ग्रामर अच्छी है, वोकैब अच्छी नहीं तो नंबर आते नहीं, ठीक है। और मान लो दोनों अच्छी हैं, वोकैब भी अच्छी है, ग्रामर भी अच्छी है, लेकिन तुम्हारी कॉम्प्रिहेंशन काम नहीं करती, समझ तुम्हारा साथ नहीं देती, पढ़ के तुम समझ नहीं पाते लिखा क्या, रूल याद है, वर्ड के मीनिंग याद है, लेकिन जब कहानी पढ़ने बैठोगे तो तुम्हें पकड़ में नहीं आएगा क्या लिख दिया कहने वाले ने, तो फिर बेकार है। तो मतलब एक बैलेंस होना चाहिए हर एक चीज का, ग्रामर के यूजेस भी क्लियर हो, वर्ड्स भी क्लियर हो, और फिर हमारे सेंस भी साथ दे कि अगर हम इन वर्ड्स को इस तरीके से लिखेंगे, पहले लिखेंगे बाद में लिखेंगे, तो इससे हमें समझना क्या है, कॉम्प्रिहेंशन, तब जाके लैंग्वेज कंप्लीट होती है। अब होता क्या है, मान लो मैं ग्रामर अच्छी पढ़ा लेता हूँ तो मैं कह दूंगा अरे वो क्या बेकार होती है, क्या है, छोड़ो इसे, ग्रामर होती है बैकबोन, ग्रामर होती है सब कुछ। अच्छा अगर मैं वोकैब पढ़ा लेता हूँ तो मैं कह दूंगा अरे ग्रामर बकवास है, रूल तो लिखे होते हैं, एग्जाम्पल पढ़ लो जाके, ठीक है, ये सीखने की चीज़ है, देखो कहानी बताते हैं। अच्छा जिसको वोकैब आती है वो ग्रामर वाले को बुरा कह देगा, जिसको ग्रामर आती है वो वोकैब वाले को बुरा कह देगा, ठीक है। और जिसको कुछ नहीं आता वो अपना सीधा प्रैक्टिस कराने लग जाएगा, वो पढ़ाएगा ही नहीं। जिसको वोकैब ग्रामर कुछ नहीं आती उसके यहाँ सीधा असाइनमेंट शुरू हो जाएगा। अच्छा नहीं तो वो एक की बुराई करने लग जाएगा। तो तुम अपने आप समझदार बनो, ये चीज़ें मुझसे पूछोगे मैं तुम्हें ईमानदारी वाला आंसर मुश्किल से ही दूंगा, मैं वो बोलूंगा जिसमें मेरा फायदा होगा। तो we have to balance things, हमें चीज़ों को आगे बैलेंस करना पड़ता है। और मैंने कल तुमसे कहा था ना, कोई एक जगह से शुरुआत कर दोगे ना, मान लो तुम वोकैब से शुरुआत कर दोगे, वोकैब समझ में आने लग गई, तो वो धीरे धीरे जो तुम्हारा इंटरेस्ट डेवलप होगा ना लैंग्वेज को लेकर, वही तुम्हारी ग्रामर भी सही करवा देगा। और अगर ग्रामर समझ में आने लग जाएगी ना तो धीरे धीरे तुम्हारे, देखो बड़ी सीधी सी बात है कि कोई भी सेंटेंस पढ़ोगे, चाहे वोकैब के लिए पढ़ोगे ग्रामर के लिए पढ़ोगे, तो उसमें वर्ड्स तो होंगे ही होंगे, ठीक है। तो अगर एक बार तुम्हारा इंटरेस्ट डेवलप होगा ना, चीजें समझ में आनी शुरू होंगी, तो वही इंटरेस्ट धीरे धीरे ग्रामर से तुम्हारी वोकैब सही करवा देगा, वोकैब से ग्रामर सही करवा देगा। कहीं से शुरुआत करो, बस समझने की शुरुआत करो। बात यह कि समझने की शुरुआत करो सलीके से, रट्टे वट्टे उल्टी सीधी कहानियां नहीं याद करो, ये तो ऐसे ही मौत चलती रहेगी हमेशा। तो खैर फिर से एक बार समझा देता हूँ, ये एक्शन की स्टेट्स हैं, indefinite, continuous, perfect, perfect continuous, ठीक है। इनमें हमने कहा कि एक्शन की बेसिक स्टेट दो होती हैं, एक तो कंप्लीट और एक इनकम्प्लीट। हाँ, इनको हम डेफिनेट कहते हैं। डेफिनेट क्यों कहते हैं, मुझे लगता है वो बात तुम समझ पाओगे। इनको डेफिनेट इसलिए कहा जाता है क्योंकि ये किसी डेफिनेट पॉइंट पे टाइम पे स्टार्ट हो गए, किसी डेफिनेट पॉइंट पे खत्म हो जाती हैं या खत्म इन्हें होना होता है, ठीक है, तो इसलिए डेफिनेट होते हैं। फिर कुछ एक्शन ऐसे होते हैं जिनको हम डिफाइन नहीं कर सकते, कहाँ शुरू कहाँ खत्म। ऐसे एक्शन या तो परमानेंट होते हैं या फ्रिक्वेंट होते हैं, ठीक है, तो उनके लिए हम इंडेफिनिट टेंसेस का यूज करते हैं। तो इंडेफिनिट एक्शन एक ऐसा एक्शन हो गया जो या तो परमानेंट स्टेट का है या फिर फ्रिक्वेंट स्टेट का है, ठीक। कोई भी ऐसा एक्शन जो इनकम्प्लीट है और टाइम के एक पर्टिकुलर मोमेंट पे जाके खत्म हो जाएगा, ना वो उस पॉइंट से आगे वैलिड रहेगा, ना वो जहां शुरू हुआ उससे पहले वैलिड रहा होगा, तो वो कॉन्टिन्यूअस टेंस में चला जाएगा, टेम्पररी। परफेक्ट टेंस में वो एक्शंस लिखे जाते हैं जो कंप्लीट हो चुके हैं, शुरू होके खत्म भी हो गए। अच्छा, अगर कोई एक्शन ऐसा हो कि जो प्रोसेस में है लेकिन उसमें एक पार्शियल कंप्लीशन हो गया, तो वो परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस में लिखा जाता है। तो बेसिक स्टेट एक्शन की दो ही होती हैं, या तो कंप्लीट या इनकम्प्लीट। जो कंप्लीट है इनकम्प्लीट कुछ भी नहीं है वो इंडेफिनिट है, और जो दोनों ही है वो परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस है। मतलब जो कंप्लीट भी है इनकम्प्लीट भी है वो परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस है, जो ना कंप्लीट है ना इनकम्प्लीट है वो इंडेफिनिट है, और कंप्लीट इनकम्प्लीट तो डेफिनेट होता ही है, वो तो जान ही जाओगे क्या है क्या नहीं। क्या आज के लिए बहुत नहीं हो गया, पौने सात तो हो गया। रिवीजन करना जो भी हमने पढ़ा दिया, क्वेश्चंस बस शुरुआत में रह गए, ठीक है। ये बेसिक था जो भी हमने आज डिस्कस किया कि टेंस क्या होता है, उसके क्या एट्रीब्यूट्स होते हैं, क्या टर्म्स होते हैं, कैसे उनको पहचाना जाता है। अब इनके एप्लीकेशन हम लोग कल से शुरू कर देंगे। आज के लिए सभी को बाय, अब मिलते हैं कल।